सो हेलो एवरीवन, ये वीडियो है निट्टो सीरीज़ जो हम लोगों ने स्टार्ट की थी for the CGL mains. CGL mains में जीके के उन सेक्शंस को टैकल करने के लिए जो आउट ऑफ द बॉक्स आते हैं या फिर जो स्टेटमेंट बेस्ड होते हैं, data fact data facts loaded जो स्टेटमेंट्स होते हैं उनको, उन तरह के क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए हम लोगों ने निट्टो सीरीज स्टार्ट की थी, ninja technique to eliminate the options. अब उसमें हम लोगों ने दो तरह के क्वेश्चंस किए थे। एक जो विजडम गेन करने वाले क्वेश्चन थे, बिकॉज मैंने आपको बोला था कि जो मेंस है वो नॉलेज और विजडम दोनों का गेम है, तो नॉलेज और विजडम हम लोगों ने दोनों वहाँ पे सीखा था। अब नॉलेज तो मैंने ये सब हमारा कंपोनेंट पूरा हो चुका है with the one shot videos, जो हम लोगों ने वन शॉट वीडियोस किए हैं सारे सब्जेक्ट्स के except ancient medieval history, because time की कमी की वजह से वो दोनों लेक्चर्स नहीं हो पाए। और बाकी जितना टाइम बाकी है दो से तीन दिन का समय, उसमें मैं पूरी कोशिश करूँगा कि टेलीग्राम के हेल्प से, क्वेश्चंस के हेल्प से या फिर पीडीएफ के हेल्प से वो भी कंपोनेंट जो आपका एंशिएंट और मेडाइवल है उसमें जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो मैं आपको करवा सकूं, ताकि वो भी आपका रिवाइज़ हो जाए लास्ट टाइम में। बाकी तो सब मैंने अपने साइड से करवा दिया है, अब उसको मल्टीपल टाइम रिवाइज़ करिए और एंशिएंट और मेडाइवल जहाँ से आपने किया है वहाँ से रिवाइज़ करिए। इस वीडियो में हम लोग विजडम यानी कि जो हम लोगों ने ट्रिक सीखी थी उसको मैं इस वीडियो में समराइज़ करने वाला हूँ। सारे क्वेश्चंस जो आ, हम लोगों ने निट्टो सीरीज़ में किए थे, जहाँ पे हम लोगों ने ट्रिक या टेक्निक का यूज़ किया था, उन क्वेश्चंस के हेल्प के थ्रू सारी जो टेक्निक्स हैं उनको यहाँ पे मैं समराइज़ करने वाला हूँ ताकि हमारे लास्ट टाइम में रिवाइज हो जाए। It is very important not only in GK, सारे सब्जेक्ट्स में जो भी आपने, जो भी आपका मटेरियल है, जो भी आपने पढ़ा है उसको प्लीज़ रिवाइज़ ज़रूर कर लीजिएगा। बाकी मैंने अपनी साइड से पूरी कोशिश की है कि जिसकी वजह से आप लोगों का सिलेक्शन सीजीएल 2022 में सिलेक्शन रुका या फिर आप अपनी डिज़ायर्ड पोस्ट नहीं ले पाए, उस चीज़ को फिनिश किया जाए थ्रू दी दो ही मेन फैक्टर्स रहें, या तो जीके रहा है तो जीके मैंने इस बार आई होप अपनी पूरी शिद्दत के साथ चीज़ें करवाने की कोशिश की, और कंप्यूटर, ठीक है, कंप्यूटर जिसने कि लोगों का सिलेक्शन रुकवा दिया सारी चीज़ें वेल परफेक्ट होने के बावजूद भी। तो कंप्यूटर भी एक वीडियो हो चुका है, ठीक है, और वो वीडियो मुझे I know कि वो परफेक्ट नहीं हो पाया, वो परफेक्ट होता बिल्कुल, बट कुछ उसमें फैक्टर्स हो गए बिकॉज डिजिटल बोर्ड जिसमें uh, अमन सर ने क्लास ली वो थोड़ा सा हैंग कर गया, और वो भी कैसे मैनेज की क्लास वो मुझे मैं मुझे ही पता है कि हम लोगों ने कैसे उस क्लास को करवाया है, बट फाइनली उसको करवाया है, उससे इंपॉर्टेंट ये है, ठीक है। तो वही है कि यहाँ पे मैं आपको भी एक एडवाइस देना चाहूँगा कि सफ़र सेशन जो मैंने लिया था उसमें भी इस चीज़ की बात की थी कि डोंट लुक फॉर परफेक्शनिज्म, है ना, कि ऐसा नहीं कि जैसे फॉर एग्जांपल आप एग्ज़ाम में गए हो और एग्ज़ाम में आपका एक क्वेश्चन मान लो कि आपने ये एक फिक्स टारगेट रखा है और आपके दो क्वेश्चन मान लो छूट गए, गलत हो, आपको नहीं आ रहे हैं, तो वहीं से आपका जो है मोराल डाउन होने लगा। तो ये आपको परफेक्शनिस्ट टेंडेंसी नहीं रखनी चाहिए। जिस तरह अमन सर ने कल आ, सारी दिक्कतों के बावजूद भी <laughs> क्लास कंप्लीट किया, तो वो आपको इंपॉर्टेंट एक चीज़ सिखाता है कि finish what you have started, है ना, और कंप्यूटर की क्विजेज़ भी जो आपका Telegram Channel है Parmar SSC, वहाँ पे करवाई जा चुकी हैं। जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ चालीस क्वेश्चंस की क्विज़ हो चुकी है और चालीस क्वेश्चंस की क्विज़ बाकी है। टोटल एट्टी क्वेश्चंस थे जो सर ने आपको करवाए थे। पीडीएफ आपकी डल चुकी है, तो इन क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करके एक बार जाइएगा और वीडियो को टू एक्स स्पीड पे जैसे भी आपको सही लगे उसको एक बार करके ज़रूर जाइएगा। बाकी स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। और हम लोगों ने जो इस nitto सीरीज़ में वो वाले क्वेश्चंस जो नॉलेज के पर्सपेक्टिव से किए थे, जैसे फॉर एग्जांपल पंचायत पॉलिटी पंचायत से क्वेश्चन है, फिर साइंस से बहुत सारे हम लोगों ने डिफरेंट तरह के क्वेश्चंस किए थे और वो मुझे ऐसा लगता है कि वो मतलब थोड़े से यूनिक टाइप ऑफ क्वेश्चंस हैं जो हो सकता है कि वन शॉट में ना हो या फिर हो भी तो आपने उसको उतना ज़्यादा तवज्जो नहीं दी होगी। तो उसको कल टेलीग्राम पे एक सेशन होगा at the eleven A M most probably. अगर टाइमिंग चेंज होगा तो मैं आपको पहले ही बता दूंगा उसको लेके, लेकिन इलेवन ए एम पे मोस्ट प्रोबेबली कल यानी कि मंडे को ये सेशन होगा और वहाँ पे हम लोग उस तरह के क्वेश्चंस को रिवाइज़ करेंगे, रादर दैन कि यहाँ पे मैं यूट्यूब पे सेशंस रखूँ। तो अब मैं नहीं चाहता हूँ कि आपका टाइम मैं ज़्यादा खाऊँ, आप खुद के साथ टाइम व्यतीत करिए। और इसी वजह से मैं मेडिटेशन सेशन भी आपके कंडक्ट करवा रहा हूँ, जिन लोग जिन लोगों ने सफ़र को ज्वाइन किया होगा उन लोगों को पता होगा, ठीक है। ताकि लास्ट टाइम में बहुत इंपॉर्टेंट है कि आपका माइंडसेट सही हो, आप ज़्यादा डिस्ट्रैक्टेड ना हो और कामनेस हो और ख़ुद पे कंट्रोल हो, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। And at the same time आपका मोमेंटम भी बना हो, ठीक है। बाकी आप में से जो लोग मेडिटेशन सेशन कर रहे हैं वो अपना एक्सपीरियंस शेयर कर सकते हैं कमेंट में, ठीक है। स्टार्ट करते हैं। सबसे पहली टेक्निक है सिमिलर ऑप्शन टेक्निक। पहला क्वेश्चन करिए। अब क्योंकि ये सेशन लाइव तो हो नहीं रहा, रिकॉर्डेड फॉर्मेट में हो रहा है, तो आप अपना टाइम लीजिए, वीडियो को पॉज करके देखिए, ठीक है। हर एक क्वेश्चन के साथ जूझिए। आप में से काफ़ी लोगों ने इन क्वेश्चंस को पहले ही कर रखा होगा लेकिन भूल गए होंगे, कोई बात नहीं, नए हैं तो और अच्छी बात है, ठीक है। आप इन क्वेश्चंस को पहले करिए कि अगर आपके सामने क्वेश्चन, और इसमें जो यहाँ पे क्वेश्चंस होंगे मैक्सिमम क्वेश्चंस ऐसे होंगे जिनको लेके आपको नॉलेज गेन नहीं करना है। ये बहुत ही लाइट सेशन होने वाला है। क्वेश्चन भले यहाँ पे रफली अराउंड फोर्टी से लेके फोर्टी फाइव के बीच में होने वाले हैं, बट बहुत ही लाइट सेशन रहेगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे हम नॉलेज नहीं गेन कर रहे हैं, ठीक है। तो इस पर्टिकुलर वीडियो को अगर मेरा ऐसा आपसे कहना है कि उस टाइम पे देखिएगा, अगर आपने स्टार्ट कर दिया कोई बात नहीं, आप उसको त, इसको तब देखिएगा जब आपको लगे कि मेरा पढ़ाई में उतना मन नहीं लग रहा, अब मैंने जैसे दो घंटे पढ़ लिया तो थोड़ा सा ज़्यादा मैं खुद को खुद पे खुद को प्रेशराइज नहीं कर पाऊँगा, खुद पे ज़्यादा दिमाग पे लोड नहीं लेना चाहता हूँ, तब देखिएगा, because इसमें ज़्यादा लोड नहीं पड़ने वाला आपके दिमाग में, ठीक है। मज़े मज़े में इस वीडियो को करेंगे। तो चलिए इसमें करिए। और वही मैं चीज़ आपको बोल रहा हूँ, नॉलेज की ज़रूरत नहीं है यहाँ पे। नॉलेज वाला कॉम्पोनेंट जो था हम लोगों ने nitto में किया था वो कल टेलीग्राम पर रिविजन करेंगे उस चीज़ का, ऑलराइट। और हाँ, फिर से बता दूँ, ठीक है, काफ़ी बातें करनी पड़ रही हैं because काफ़ी तरह के कमेंट्स मुझे पता है आने वाले हैं, क्योंकि इसमें इस तरह के कमेंट आएंगे, मुझे पता है कि इनसे कुछ नहीं होने वाला। भाई कुछ नहीं होने वाला तो आप जाइए, ठीक है, ज्ञान मत दीजिएगा कमेंट सेक्शन में। बस मैं आपसे इतना कहना चाहता हूँ कि इन सब से कुछ नहीं होता, ट्रिक और ये वो से नहीं होता ना, तो आप जाइए, क्यों देख रहे हैं, सिंपल सी बात ये है, ठीक है। और हाँ, दूसरी बात, यहाँ पे जो मैंने CGL mains पिछली बार एनालाइज किया था और वो मैंने सारे पेपर्स करवा रखे हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा उस प्लेलिस्ट का जहाँ पे मैंने करवा रखे हैं, प्लीज़ उसको ज़रूर करके जाइएगा एग्जाम से पहले, ज़रूर करके जाइएगा जीके में और साथ ही साथ अदर सब्जेक्ट्स में भी मैंने आपको बोल रखा है, ठीक है। वहाँ पे जो मैंने ट्रिक्स और टेक्निक सिखाई हैं उनका देखिएगा मैंने वहाँ पे कैसे कैसे यूज़ किया, तो उसके बेसिस पे मैं करवा रहा हूँ, ठीक है। अगले वाले में आएगा नहीं आएगा, मैं पेपर नहीं बना रहा हूँ, मैं अपनी साइड से जो जितना कर सकता हूँ वो मैं कर रहा हूँ ऑनेस्टली, ठीक है। बाकी आप जो बोलें उससे मुझे फ़र्क नहीं पड़ता है, चाहे अभी या फिर एग्जाम के बाद, क्योंकि I have done my work honestly with hard work. खत्म बात। Piecing together the puzzle of geological time to create and analyse historical maps of earth is known as, इसको क्या बोलते हैं? तो यहाँ पे uh, जो टेक्निक का नाम है that is similar option technique. बस एक चीज़ और, एंड that is कि देखो इसमें कोई दो राय नहीं है कि nothing can beat the knowledge, ठीक है। इसी वजह से नॉलेज वाला कंपोनेंट मैंने आपका स्ट्रॉन्ग कर दिया वन शॉट वीडियो से, या फिर जो भी हमने पहले हार्ड वर्क किया उससे, सब कुछ वो हमारा रेडी है। अभी it is like an icing on the cake, जिसकी वजह से हो सकता है आपके दो नंबर, तीन नंबर, पाँच नंबर, आठ नंबर, दस नंबर इतने बढ़ जाएँ, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है, आपकी कैपेबिलिटीज़ के ऊपर डिपेंड करता है, आप कैसे चीज़ों को यूज़ कर पा रहे हैं, कितना वहाँ प्रेजेंस ऑफ माइंड रख पा रहे हैं, वो उन पर उस पर डिपेंड करता है। बट अगर मैं इससे इस वीडियो से आपका दो तीन नंबर ही बढ़ा पाया बढ़ा पाया तो मेरे लिए काफ़ी बड़ी बात होगी, अच्छी बात होगी मेरे लिए और आपके लिए भी I hope, है ना। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको नॉलेज अप्लाई करना है हर क्वेश्चन में, ठीक है। वो क्वेश्चन जो आपको लगता है कि यहाँ पे थोड़ा सा विजडम लग सकता है, नॉलेज वो वो टेक्निक लग सकता है, उसको आप लास्ट में रखिए और उसको फिर अटेम्प्ट करिए, ठीक है। बट अटेम्प्ट ज़रूर करिए, ऐसे नहीं कि प्राइमा फेसी उसको छोड़ दिया, नहीं हमसे तो बन नहीं रहा है ना। Palaeo climatology, palaeo geomorphology, palaeo lithology और पीलियो जियोग्राफी, ठीक है। अब थोड़ा सा अगर मैं यहाँ पे देखूँ तो इसको एक अभी आगे आएगी एटिमोलॉजी करके। एटिमोलॉजी टेक्निक, उसका मतलब होता है वर्ड्स पे जाइए, जो क्वेश्चन बोल रहा है उसमें कुछ हिंट लगा होगा। Piecing together the puzzle puzzle of geological time to create and analyse historical maps of the earth की बात हो रही है, historical maps of the earth, ठीक है। यहाँ कहीं क्लाइमेट की बात हो रही है? नहीं हो रही है। बाकी अगर आप देखें तो जियो पीलियो जियोमॉर्फोलॉजी और जियोग्राफी ये दोनों सिमिलर ऑप्शंस हैं। देखो दो तरह के सिमिलर होते हैं, एक तो सेंस से सिमिलर होते हैं कि भाई देखो ये दोनों सेम चीज़ बता रहे हैं, ये हैं थोड़े से सिमिलर साउंड कर रहे हैं, थोड़ा सा वियर्ड हो सकता है सुनने में कि भाई लगने में कि भाई ये कैसे सिमिलर है, बट थोड़ा सा अगर आप देखें तो सिमिलर साउंडिंग है और सिमिलर लग रहे हैं, जियोमॉर्फोलॉजी एंड जियोग्राफी। इसके बाद आप यही वो क्वेश्चन बोल क्या रहा है, जियोमॉर्फोलॉजी और जियोग्राफी में अंतर क्या होता है। जियो जियोग्राफी में यह है कि हम अर्थ सरफेस के बारे में पढ़ रहे हैं, जियोमॉर्फोलॉजी में अर्थ सरफेस और उसका इवोल्यूशन कैसे हुआ उसके बारे में पढ़ते हैं। तो यहाँ एवोल्यूशन की कहीं बात नहीं हो रही है, आंसर यहाँ पे होगा पीलियो ज्योग्राफी। एटलीस्ट आपने दो ऑप्शन एलिमिनेट कर दिए थे, उसके बाद आपके दो ऑप्शंस बचे थे और फिर आपने वहाँ पे गेस लिया। अब आप दो क्वेश्चंस को, दो ऑप्शंस को एलिमिनेट एलिमिनेट करने के बाद गेस लेना है नहीं लेना है, that depends on you, but I would advise to you to take the guess, है ना। और इन तरह के क्वेश्चंस मान लेते हैं, फॉर एग्जांपल आपने सेवन सात भी क्वेश्चन इस तरह के किए जो हम लोग यहाँ पे ट्रिक सीखने वाले हैं। तो मेन ये कि अगर आपके उसमें से चार भी सही हो गए, तीन भी गलत हो गए, फिर भी आप नेट पॉजिटिव में ही रहेंगे, है ना। Now which on the following statement about the D D U G K Y is not correct? इनमें से सही कौन सा नहीं है? It is a skill training program, it is a rural youth from, it is a rural, it is for rural youth from poor families, its objective is placement in wage employment, it relies entirely on skill training by government agencies. अब यहाँ पे आप एक चीज़ ऑब्जर्व करिए, it is a skill training program and it relies entirely on skill training by government agencies. ये दोनों ऑप्शन सिमिलर हैं जो दोनों स्किल ट्रेनिंग की बात कर रहे हैं, ठीक है। मोस्टली चांसेस, अब ये सिमिलर ऑप्शन का मतलब क्या होता है, सिमिलर ऑप्शन टेक्निक, इसका मतलब होता है कि आंसर सिमिलर ऑप्शन में ही जनरली आपको देखने को मिलेगा 90% केसेस में। और अगर वो सिमिलर और कंट्रास्टिंग है, फॉर एग्जाम्पल ऐसे it is a skill training program, ये बोल रहा था it is not a skill training program, hundred percent answer इन्हीं दोनों में से होगा। अब ये सिमिलर और कंट्रास्टिंग नहीं है, ठीक है, सिमिलर ज़रूर है कि दोनों स्किल ट्रेनिंग की ही बात कर रहे हैं, ठीक है। Now it is a skill training program and it चौथा बोला it relies entirely on skill training by government agencies, यानी कि इसमें प्राइवेट एजेंसीज का जरा सा भी इन्वॉल्वमेंट नहीं होगा। तो ये दो तरह की ट्रिक्स का समावेश मैं बोल सकता हूँ। एक तो इसमें सिमिलर ऑप्शन वाली भी लग रही है, प्लस एक्सट्रीम वाली भी लग रही है। Entirely is an extreme keyword, अभी हम आगे देखेंगे एक्सट्रीम कीवर्ड क्या होते हैं। तो मतलब अगर एक भी प्राइवेट एजेंसी इसमें इन्वॉल्व हो जाएगी तो अपने आप ये स्टेटमेंट गलत हो जाएगा। और खुद ही सोचिए, स्किल ट्रेनिंग तो प्राइवेट ही कर सकता है ना, जॉब कौन देता ज़्यादा ऑफर करता है, प्राइवेट सेक्टर ऑफर करता है। क्यों? क्योंकि वहाँ पे स्किल की रिक्वायरमेंट होती है, इसलिए जो अनस्किल्ड होते हैं उनको जॉब नहीं मिलती है। तो फिर गवर्नमेंट किस पे रिलाई करेगी? प्राइवेट एजेंसीज पे रिलाई करेगी ना। फिर उसके बाद थोड़ा सा सोचिए इसके बाद, ठीक है। तो आंसर क्या होगा यहाँ पे? Not correct पूछा, ऑप्शन नंबर डी, खत्म। It is for rural youth from poor families, बिल्कुल लॉजिकल लग, लग रहा है कि इन्हीं को तो स्किल दी जाएगी ताकि इनको एम्प्लॉय एम्प्लॉयमेंट मिल सके, because जो अर्बन यूथ है वो तो पहले ही एजुकेशन ले रहा है, स्किल्स ले रहा है। दिक्कत किसको होती है? रूरल यूथ को, ठीक है। Its objective is placement in wage employment, obvious सी बात है, स्किल सिखा के आप क्या करेंगे, वेज प्लेसमेंट ही करेंगे ना, प्लेसमेंट करेंगे ताकि वो अर्न कर सके। Third number question, which are the following statements about the ishtihars issued during the revolt of 1857 is correct? इश्तिहार जो अठारह सौ सत्तावन के टाइम पे इशू किए जाते थे उनके संबंध में कौन सा सही है, ये पूछ रहा है। इस चीज़ पे ध्यान दीजिए गौर करके कि करेक्ट है नॉट करेक्ट है। अब हंड्रेड परसेंट श्योर कि अगर पच्चीस में से पाँच क्वेश्चन आ गए ना कि उसमें नॉट करेक्ट लिखा हुआ है, नाइन्टी फाइव परसेंट लोग उनमें से पाँच क्वेश्चन में एक दो तो पक्का उसकी वजह से ही गलत करके आने वाले हैं, ठीक है। क्योंकि जैसे आज मैंने जो क्विज़ डाला तो उसमें मैंने सिर्फ दस के क्वेश्चन डाले, उसमें मैंने एक एक में गेम खेला और आप में से काफ़ी लोग उस गेम में फंस गए। वो कैपिटल और रेवेन्यू एक्सपेंडिचर वाला जो कैपिटल और रेवेन्यू वाला जो क्वेश्चन था इकोनॉमिक्स से। They glorified the Muslim rule in India. They glorified the coexistence of different communities under the Mughal Empire. They glorified the message of Islam. They glorified the role of Queen Victoria. Now, they glorified the Muslim rule in India. They glorified the message of Islam. दोनों सिमिलर ऑप्शन है, दोनों ही आंसर नहीं होंगे। क्यों?
क्यों? क्योंकि दोनों सिमिलर तो हैं, सिमिलर लग रहा है कि भाई मुस्लिम है और वो इस्लाम है, लेकिन दोनों सेम चीज़ बोल रहे हैं। ये दोनों सेम चीज़ नहीं बोल रहे थे एडी, ये दोनों सेम चीज़ नहीं बोल रहे थे, यहाँ दोनों सेम चीज़ बोल रहे हैं। दे ग्लोरीफाइड जो इश्तिहार्स थे वो मुस्लिम रूल को ग्लोरीफाई कर रहे थे, ये इस्लाम को, सेम बात है, एक क्वेश्चन के दो आंसर तो हो नहीं सकते हैं, दोनों गए, ठीक। नाउ दे ग्लोरीफाइड, कुछ ना कुछ तो ग्लोरीफाई किया। They glorified the role of Queen Victoria, इश्तिहार्स कैसा साउंडिंग वर्ड है ये, मुस्लिम, थोड़ा सा इस्लामिक उर्दू वर्ड है, ठीक है। तो क्वीन विक्टोरिया को तो रोल को ग्लोरीफाई नहीं करेंगे, ठीक है। They glorified the coexistence of different communities under the Mughal empire, option number B. और फिर अगर हम बात करें ड्यूरिंग द रोल, अच्छा 1857, अब देखिए यहाँ पे हिंट है, रिवोल्ट ऑफ 1857 जो हुआ था उसमें किसको रूलर माना गया था? बहादुर शाह जफर द्वितीय। जितने भी पार्टिसिपेट कर रहे थे इस रिवोल्ट में उन्होंने ये बोला था कि हमारा रूलर मुगल बादशाह बहादुर शाह जफर द्वितीय है, ठीक है। तो ऑब्वियस ही बात है मुगल एम्पायर को उन्होंने ग्लोरीफाई किया होगा उस समय जो कोएग्जिस्टेंस था हिंदू और मुस्लिम्स का। सिंपल। अगला question fourth, the term Levant often heard in the news रफली corresponds to which of the following regions. अब हमें लेवेंट से कुछ लेना देना नहीं, यहाँ पे भले आप 1857 रिवोल्ट से रिकॉल कर सकते हो कि uh, कहाँ से किसने लीड किया, कहाँ से किसने सप्रेस किया और सारी चीज़ें जो हम लोगों ने करी, बट यहाँ पे आपको लेवेंट के बारे में कुछ भी जानने की ज़रूरत नहीं। ये क्वेश्चन सिर्फ इसलिए रखा गया ताकि इस तरह का क्वेश्चन आएगा तो आप कैसे सॉल्व करेंगे, ठीक। The region along the eastern Mediterranean shores, region along North African shores stretching from Egypt to Morocco, region along Persian Gulf and Horn of Africa, the entire coastal areas of Mediterranean Sea. Option A और ऑप्शन डी सिमिलर है, रीजन अलोंग मेडिटेरेनियन शोर्स और region entire, the entire coastal areas of Mediterranean Sea, यानी इन्हीं में से ही आंसर होने के काफ़ी चांसेस और हैं भी इसी में से ही। अब मैं किसको चुनूँ? यहाँ पे एंटायर कोस्टल एरिया यानी कि पूरे ही मेडिटेरेनियन सी की जो कोस्ट है उसको लेवेंट बोलते हैं। अगर ऐसा होता तो यार हमें तो इतना तो पता होता। मेडिटेरेनियन सी काफ़ी न्यूज़ में रहता है, हम पढ़ते भी हैं, ठीक है। ये कुछ उसका जो ईस्टर्न पार्ट है वही न्यूज़ में होगा तभी ये न्यूज़ में आया, तो ऑप्शन नंबर ए सही आंसर होगा। एंटायर थोड़ा सा एक्सट्रीम साइड में चला गया। अब मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि नहीं नहीं ये तो कितना आसान है ऑप्शन नंबर ए ठीक करना, इतना भी आसान नहीं है, मैं मानता हूँ उस चीज़ को, लेकिन हाँ ये चीज़ आसान है कि आप दो ऑप्शन को एलिमिनेट कर सकते हैं, ये आसान है थोड़ा सा। उसके बाद इसकी, उसके बाद आपका थोड़ा सा इंटेलेक्ट काम करेगा वहाँ पे। Fifth question, consider the following statements about the Mahanavami Dibba. Mahanavami Dibba के बारे में स्टेटमेंट दिया। It was the name of the giant box of the sweets distributed the Mahanavami festival. It was the name of a massive platform with a base covered with relief carvings. Mahanavami Dibba, दोनों ही डिफरेंट चीज़ें बता रहे हैं एक चीज़ के बारे में दोनों। अब जैसे फॉर एग्जांपल आपसे, आपसे मैं अगर पूछूं, ठीक है, कि आपकी प्रिपरेशन या फिर आ, आपके मार्क्स या फिर कोई कोई भी, जैसे फॉर एग्जांपल मैं बोलूँ कि ये बंदा कैसा है दिखने में, गोरा है कि काला है, कैसा है, तो ये तो गोरा होगा तो काला होगा, है ना, सामने वाला कोई ऑप्शन नहीं है। मतलब कि महानवमी डिब्बा के बारे में है तो फिर एक ही चीज़ ट्रू होगी ना, या तो ये एक जायंट बॉक्स होगा जिस जिससे जिससे कि स्वीट्स रखी होती होंगी, मिठाइयाँ रखी होती होंगी जो महानवमी फेस्टिवल में दी जाती होंगी, या फिर एक मैसिव प्लेटफॉर्म होता होगा जिसका बेस कवर्ड होता होगा कवर्ड होता होगा रिलीफ कार्विंग से। चलो भाई दोनों अगर सिमिलर टाइप भी लग रहे होते तो भी मान लेता कि दोनों हो जाएंगे। यानी कि मैं कहना ये चाहता हूँ कि दोनों एक साथ सही कभी नहीं हो सकते हैं, यानी ये ऑप्शन गया। और यार दो दो डेफिनेशन दी है, मतलब एक तो सही होगा, होना ही चाहिए, ठीक है। होने को ये भी हो सकता है कि इसमें तो दोनों ना हो, हो सकता है कोई तीसरी चीज़ हो, लेकिन दोनों में रखा है तो इसने पक्का कोई ना कोई एक सही वाला तो रखा होगा, नहीं नीदर वन नॉर टू भी हो सकता है, मतलब नहीं होगा ये आंसर वन और टू में। अभी कितना ट्रैप टाइप स्टेटमेंट आपको लग रहा है, ट्रैप टाइप नहीं लग रहा है स्टेटमेंट, डिब्बा है कि ये, ये मिठाइयों का डिब्बा है, है ना, कि तुरंत लगा दे हो डिब्बा डिब्बा। आंसर होगा option number second, it was the name of a massive platform with a base covered with relief carvings. Vijayanagar empire के टाइम पे ये बेस, ये मतलब प्लेटफॉर्म होता था जहाँ पे राजा लोग आते थे, बैठते थे और सारी चीज़ें शाम के टाइम आके बैठते थे और यहाँ पे संबोधन देते थे। तो ऑप्शन नंबर सेकेंड यहाँ पे सही आंसर होगा, option number B two only. Question आपके लिए ये है कि विजयनगर एम्पायर के जो मोस्ट पावरफुल रूलर थे that is K D R Krishnadeva Raya, उनकी एक बुक बुक थी on state craft and that was Amuktamalyada. दूसरी थी जे से नाम जिसका चालू होता था, संस्कृत में ये थी, उसका नाम आपको कमेंट में बताना है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं और विजयनगर एम्पायर के बारे में अच्छे से पढ़ लीजिएगा, अगेन रिपीट विजयनगर एम्पायर, बाकी मैं आपको चलो टॉपिक्स बता दूंगा, है ना, टेलीग्राम पे। असीम इज़, असीम क्या है, स्टेटमेंट्स ऑप्शंस आपके सामने, उम्मीद करता हूँ वीडियो पॉज करके आपने इनको सॉल्व कर लिया होगा। आत्मनिर्भर स्किल, अब देखो ये डिफरेंट टाइप के क्वेश्चंस हैं, सिमिलर में ही आएंगे, इनको कैसे करना देखिए। अब असीम का मतलब तो आपको नहीं पता है, यहाँ पे हम लगाएंगे ऑड वन आउट भी आप इसको बोल सकते हैं। ऑड वन आउट कैसे, आत्मनिर्भर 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 automatic, odd one out, skilled skilled skilled, सब में स्किल्ड है, ठीक है। एम्प्लॉय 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 एम्प्लॉयर, ये तो पहले ही से गया है, चलो खैर हमारे अभी तीन हैं। Employer employer enterprise, employer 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 enterprise, odd one out. Measurement mapping, अब तो भाई हमें यहाँ पे कुछ ना कुछ नॉलेज तो लगाना पड़ेगा, दिमाग लगाना पड़ेगा। हमने ऑड वन आउट से दो ऑप्शन हटा दिए, ठीक है। अब हमें थोड़ा सा दिमाग लगाना पड़ेगा कि ये मेजरमेंट होगा या मैपिंग होगा, ठीक है। यहाँ पे ये मेजरमेंट होगा या मैपिंग होगा, तो एम्प्लॉय यानी जो नौकरी दे रहा है, एम्प्लॉयर जिस जिसको नौकरी मिल रही, जो जो काम कर रहा है, उसका मेजरमेंट होगा क्या, उसका नाप लिया जाएगा क्या, किस चीज़ का नाप लिया जाएगा, नहीं, उसकी मैपिंग होगी। मैपिंग का मतलब है कि एम्प्लॉय को एम्प्लॉयर से मिलाया जाएगा, उन दोनों का मिलन कराया जाएगा ताकि जिसको जॉब देनी है और जिसको जॉब चाहिए उन दोनों का मिलन हो सके। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे सही आंसर होगा, ठीक है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। The government of India launched a new program called the New India Literacy Program for five years from fiscal years dash to dash with a budget of this crores. बताइए क्या आंसर होगा यहाँ पे।
उम्मीद करता हूँ आपने कर लिया होगा। तो चलिए इस क्वेश्चन में भी वही सेम टेक्निक लगाते हैं जो हमने पीछे लगाई थी, ऑड वन आउट, दो हज़ार बाईस तेईस, बाईस तेईस, तेईस चौबीस, इक्कीस बाईस। एलिमिनेट दी ऑड्स। अब इन दोनों में गेस लेना पड़ेगा, लेकिन फिर भी यहाँ पे भी गेस नहीं, यहाँ पे भी काम करेगी। आप पीछे वाला देखिए, दो हज़ार चौबीस पच्चीस, छब्बीस सत्ताईस, छब्बीस सत्ताईस, पच्चीस छब्बीस, ऑड वन आउट, यानी ऑड वन आउट। पहले आपने सी डी को एलिमिनेट किया, ठीक है, अब ए डी को, ठीक है, बचा कौन, सेकंड। समझे आप, मैं फिर से बताता हूँ। दो हज़ार बाईस तेईस यहाँ पे है, ठीक है, ये ऑड वन है तो इसको मैंने हटाया, ये दो ऑप्शन बचे। अब लास्ट वाला देखिए चौ, ठीक है, मेरे पास ये बचा और ये बचा। फिर पीछे से देखिए दो हज़ार चौबीस पच्चीस, छब्बीस सत्ताईस, छब्बीस सत्ताईस, पच्चीस छब्बीस, उसके अकॉर्डिंग ये दोनों ऑप्शन होंगे, यानी ये वेन डायग्राम कुछ इस तरह से बन रहा है, ठीक है, तो ये वाला आंसर होगा option number second. Now having said that, ये जो यहाँ पे मैंने ट्रिक बताई पिछले क्वेश्चन में और इस क्वेश्चन में, हमेशा सही नहीं होगी, ठीक है। नाइन्टी परसेंट इसका मैं बोल सकता हूँ, eighty to eighty five to ninety percent अभी तक। और इसको मैंने ऐसा नहीं कि सिर्फ इन्हीं इसी क्वेश्चन में, और ये जो क्वेश्चन आप देख पा रहे हैं सी एच एस एल का है, हुआ क्वेश्चन है, सी पी ओ का भी एग्जाम हुआ, ठीक है, एम टी एस का एग्जाम हुआ, स्टेनो का एग्जाम हुआ, स्टूडेंट्स इसको लगा के आए, ठीक है। और अभी तक तो नेट में पॉजिटिव में ही मुझे स्टूडेंट्स की तरफ से फीडबैक मिला है, जेनुइनली स्पीकिंग, ठीक है। और ये मोस्टली क्वेश्चंस में काम कर जाती है, पहली चीज़। दूसरी चीज़ ये है कि आप पहले नॉलेज का यूज़ करेंगे, देन तभी उसका यूज़ करेंगे जो यहाँ पे मैंने आपको चीज़ बताई है, ठीक है। बट इट वर्क्स. और ये कोई काफ़ी स्टूडेंट्स ने बोला कि सर आपकी nitto की टेक्निक्स, ये जैसे टेक्निक हो गई, ये आपकी इंग्लिश वाले सेक्शन, मैथ्स वाले सेक्शन यहाँ पे भी काम करती हैं, खासकर इंग्लिश वाले सेक्शन में, ठीक है। बस नंबर आना चाहिए चाहे कहीं से भी है ना। Coming on to the odd one out techniques, जो अभी हमने टेक्निक पढ़ रहे थे थोड़ी ऑड वन आउट टाइप ही थी, लेकिन अब purely odd one out technique यहाँ पढ़ते हैं। In which of the following countries is intensive subsistence agriculture not predominantly practised. तो यहाँ पर नॉट पे पहले आपको फोकस मारना, नॉट प्रीडोमिनेंटली प्रैक्टिस्ड, इनमें से किस कंट्री में प्रैक्टिस नहीं होती है। अब यहाँ पे मुझे ऑड कंट्री सबसे कौन सी दिख रही है, ऑड कंट्री अगर मैं बात करूँ तो, ठीक है। अगर हम देखें ये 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 एशियन कंट्री है, कनाडा अगर हम देखें तो नॉर्थ अमेरिकन कंट्री है, थोड़ा सा इस सेंस में से, से भी ऑड है। बट यहाँ पे अगर हमें थोड़ा सा पता है कि इंटेंसिव सबसिस्टेंस एग्रीकल्चर होता क्या है, ये होता है कि जहाँ पे प्रिमिटिव टूल्स का यूज़ किया जाता है एक छोटे पार्ट ऑफ लैंड में, और वहाँ पे बहुत ही इंटेंस यानी कि सघन सघन या फिर गहन निर्वाह कृषि की जाती है। जैसे फॉर एग्जांपल आपने इंडिया में, मतलब <laughs> आपने इंडिया में देखा होगा और कहाँ, तो जैसे कि घर के बगल में प्लॉट पड़ा हुआ है तो उसमें धनिया, मेथी, आलू, मतलब जाने क्या क्या उगा देते हैं हम लोग। क्यों? क्योंकि लैंड की कमी है लेकिन पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है, तो वह उन्हीं कंट्रीज़ में इंटेंसिव सबसिस्टेंस एग्रीकल्चर प्रैक्टिस होता है।
इंडिया में पॉपुलेशन कितनी ज़्यादा है, जापान में एरिया कम है, इंडोनेशिया में पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा, एरिया कम है। कनाडा एक ऐसी कंट्री है जहाँ पे एरिया बहुत ज़्यादा, पॉपुलेशन उतने ज़्यादा नहीं है उस प्रोपोर्शन में। तो थोड़ा सा ऑड वन आउट यहाँ पे आप टेक्निक लगा सकते थे। Question number ninth, which of the following is not a characteristic of national highways in India? इनमें से कौन सी, निम्नलिखित में से कौन सी भारत में राष्ट्रीय राजमार्गों की विशेषता नहीं है? Meant for interstate transport, maintained by the central government, construction of border roads in high altitude areas, connect state capitals and major cities. बताइए। तो यहाँ पे मुझे साफ साफ समझ में आ रहा है कि जो ऑप्शन नंबर सी है ये थोड़ा सा ऑड है, ठीक है। इंटर स्टेट ट्रांसपोर्ट हो गया, सेंट्रल गवर्नमेंट हो गया, कैपिटल मेजर सिटीज़ हो गया, बॉर्डर रोड्स का जो कंस्ट्रक्शन है और वो भी हाई ऑल्टीट्यूड एरियाज में, वो कैरेक्टरिस्टिक नहीं है नेशनल हाईवेज की, ठीक है। तो option number C. Which of the following is not a specified sub mission of the national livestock mission? Livestock development, pig development in north western region, fodder and feed development, skill development, technology transfer and extension. कौन सा ऑड है? उम्मीद करता हूँ हमने वीडियो पॉज करके इसको सॉल्व कर लिया होगा। आंसर होगा यहाँ पे option number B, pig development in north western region. कितना स्पेसिफिक है, कितना स्पेसिफिक स्टेटमेंट है ये, अगर आप खुद देखिए। मतलब सब मिशन कौन सा नहीं है नेशनल स्टॉक लाइफ मिशन। तो लाइव स्टॉक का डेवलपमेंट ये तो बहुत ही ऑब्वियस सा है जो समझ में आ रहा है। फॉडर एंड फीड डेवलपमेंट, अगर लाइव स्टॉक है तो उसका भाई चारा वगैरह भी देखेंगे। Skill development, technology transfer, extension ये भी होगा। कितना कोई मतलब एक फैक्ट दे दिया और दो दो फैक्ट दिए हुए हैं यहाँ पे और बहुत स्पेसिफिक कर दिया है। एक तो पिग डेवलपमेंट, सुअरों का डेवलपमेंट होगा और वो भी कहाँ पे, नॉर्थ वेस्टर्न रीजन में। मतलब इतना नेशनल लाइव स्टॉक मिशन है और उसमें हम नॉर्थ वेस्टर्न में जाके सुअरों का डेवलपमेंट करेंगे। कितना वियर्ड और कितना स्पेसिफिक, कितना लिमिटेड ये स्टेटमेंट है। ऑड वन आउट आप बोल सकते हैं। In which of the following, which of the following approaches of human development was initially proposed by the ILO and emphasized on health, education, food, water supply, sanitation and housing? कौन सा है इसमें? Welfare approach, basic needs approach, income approach या फिर कैपेबिलिटी अप्रोच। तो food, education, health, water supply, these all are basic needs. इसको मैं ऑड वन या फिर एटिमोलॉजी के तहत भी रख सकता हूँ, जहाँ पे हमें क्वेश्चन से पता चल रहा है, क्वेश्चन से हम फिगर आउट कर रहे हैं कि क्या आंसर होगा। Question number twelfth, which of the following statements correctly explains the existence of positive force between two electric charges? दो इलेक्ट्रिक चार्जेस के बीच में कौन पॉजिटिव फोर्स को एक्सप्लेन कर रहा है? अब पॉजिटिव फोर्स, नेगेटिव फोर्स, अगर आपको कुछ भी नॉलेज नहीं है तो भी आप इस क्वेश्चन को कर सकते थे। कैसे ना, both the charges are positive, both the charges are negative, that mean these are same charges and we know that कि like charges repel each other, यानी कि जो समान चार्जेस होते हैं जिन पे सेम तरह का चार्ज है तो एक दूसरे से दूर भागते हैं, रिपेल करते हैं, ठीक है, और जो अपोजिट चार्जेस होते हैं वो अट्रैक्ट करते हैं। तो आंसर या तो फर्स्ट सेकंड होगा या तो थर्ड होगा। ऐसा नहीं हो सकता कि एक हो और दो ना हो, दो हो और एक ना हो, यानी ये दोनों तो हो नहीं सकते, या तो दोनों साथ में होंगे, ठीक है, और एक दो तीन भी नहीं हो सकता है। क्यों? क्योंकि like charges repel each other and opposite charges attract each other.
ठीक है, तो अगर इनके बीच में पॉजिटिव, अगर इनके रिपल वाले को पॉजिटिव बोलते होंगे तो इसको नेगेटिव बोलते होंगे, और अगर इसको नेगेटिव बोलते होंगे तो इसको पॉजिटिव बोलते होंगे। तो वन टू होगा या थ्री होगा, हाँ थ्री ओनली है नहीं, तो option number C one and two only. Question number thirteen, which of the following is not reason for decrease in biodiversity. इस तरह का क्वेश्चन CGL mains में आया था आपके पिछली बार जो हुआ था एग्जाम में, उसमें। Now not a reason for the decrease in biodiversity. Decrease in biodiversity एक पॉजिटिव चीज़ है कि नेगेटिव चीज़ है? नेगेटिव। बायोडाइवर्सिटी का मतलब है जैव विविधता ऑफ फ्लोरा एंड फौना, हर बहुत तरह के डिफरेंट तरह के पेड़, डिफरेंट तरह के जानवर, दैट इज बायोडाइवर्सिटी। उसका डिक्रीज हो रहा है मतलब नेगेटिव हो रहा है, तो उसके पीछे का जो रीज़न होगा वो भी नेगेटिव होगा। इसमें पूछ रहा है नॉट, नॉट मतलब वो पॉजिटिव होगा फिर नहीं, नेगेटिव पॉजिटिव समझ में आ रहा, छोड़ो। लार्ज स्केल डिफॉरेस्टेशन, बड़े पैमाने पर वनों की कटाई, ये क्या है, नेगेटिव चीज़ है कि पॉजिटिव? नेगेटिव है sir. Exploitation of forest produce, one उपज का दोहन, एक्सप्लॉइटेशन हो रहा है फॉरेस्ट का, नेगेटिव है। मेंटेनिंग ऑफ सेक्रेड ग्रूव्स, मान लेते हैं पता नहीं तुम्हें सेक्रेड ग्रूव्स क्या होते हैं, वैसे तो ये लिखा हुआ पवित्र उपवनों का रख रखाव, मान लेते नहीं पता। एनक्रोचमेंट इन फॉरेस्ट एरियाज, वन क्षेत्र में अतिक्रमण हो रहा है, नेगेटिव चीज़ है। ये भी नेगेटिव, ये भी नेगेटिव, ये भी नेगेटिव। एक क्वेश्चन के तीन आंसर तो हो नहीं सकते, आंसर ऑप्शन नंबर सी होगा, maintaining sacred groves which is a positive thing. Sacred groves जो होते हैं, पवित्र उपवन होते हैं, उनका आप रख रखाव कर रहे हैं, मेंटेन कर रहे हैं, पॉजिटिव है, ठीक है। तो इस तरह से आप नेगेटिव पॉजिटिव करके भी आंसर तक पहुंच सकते हैं। अगला क्वेश्चन करिए, उसी वैसे ही बेस रही है, fourteenth number, which of the following is not a cause of depletion in ground water. Ground water में डिप्लीशन हो रहा है, ये कैसी चीज़ है, नेगेटिव है कि पॉजिटिव है? ये चीज़ ये भी नेगेटिव है, ठीक है। एफॉरेस्टेशन पॉजिटिव चीज़ है, लॉस ऑफ फॉरेस्ट नेगेटिव चीज़ है, excessive pumping of ground water negative चीज़ है, बहुत ज़्यादा पंपिंग हो रही है। Construction of large scale concrete buildings, ये भी नेगेटिव चीज़ है। आंसर क्या होगा? Afforestation not a cause of, पेड़ों, पेड़ को लगाने से ग्राउंड वाटर डिप्लीट थोड़ी ना होगा, उसका बेस लेवल नीचे थोड़ी ना जाएगा, वो तो और मेंटेन होगा। Fifteenth Fifteenth question is due to the improper indiscriminate disposal of old and used computers or their parts, which of the following are released into the environment as e-waste? Beryllium, cadmium, chromium, heptachlor, mercury, lead or plutonium. यहाँ पे it is not an easy question, let me tell you, but अगर आप यहाँ पे थोड़ा सा प्रेजेंस ऑफ माइंड, थोड़ा नहीं काफ़ी ज़्यादा प्रेजेंस ऑफ माइंड रख पाए तो शायद इस क्वेश्चन को आप कर पाएंगे। अब यहाँ पे रखने का ये पर्पस नहीं है, ठीक है, कि <laughs> कुछ ठीक, मतलब मेरा मेन पर्पस यहाँ पे ये क्वेश्चन रखने का कि अगर वहाँ पे आपका दिमाग काम कर जाए, आप में से मान लो कि दस हज़ार लोगों ने इस वीडियो को देखा और उसमें से सौ लोगों का भी काम कर गया तो काम हो गया ना फिर मेरा, ठीक है। तो या फिर यहाँ पे अगर मैंने आपको ऐसी दस चीज़ें बताई, ठीक है, हो सकता है उसमें से आपको तीन चीज़ें आपके काम आ गई, किसी के वो कुछ कोई और तीन चीज़ें काम आ गई, ठीक है। तो यहाँ पे ई वेस्ट की बात हो रही है। ई वेस्ट मतलब जैसे फॉर एग्जांपल कंप्यूटर्स हो गए, या फिर जो भी हम डिजिटल टेक्नोलॉजिकल चीज़ यूज़ करते हैं उसमें उसका जो वेस्ट होता है, जैसे फॉर एग्जांपल मेरा लैपटॉप ख़राब हो गया, कुछ मेरा मोबाइल फ़ोन ख़राब हो गया, हमने उसको फेंक दिया, वो अलग तरह का वेस्ट होता है, उसको हम ई वेस्ट बोलते हैं। उसमें प्लूटोनियम तो यूज़ होगा नहीं, प्लूटोनियम कैसे हो सकता है ई वेस्ट में? क्यों? प्लूटोनियम एक रेडियो एक्टिव चीज़ है, रेडियो एक्टिव है, ठीक है, रेडियो एक्टिव है, और रेडियो एक्टिव चीज़ अगर यूज़ होगी हमारे डिजिटल कंप्यूटर लैपटॉप इन सब में, तो वो तो हमारे लिए, हमारे लिए बहुत हानिकारक है। तो मतलब मैं कहना ये चाह रहा हूँ कि ये चीज़ थोड़ी ना यूज़ होती होंगी हमारे लैपटॉप कंप्यूटर्स इन सब में, प्लूटोनियम और रेडियम, ये तो रेडियो एक्टिव चीज़ है। तो ये तो, और बस आपको यही करना था, सेवन को ही हटाना था, आंसर आ गया तो ऑप्शन नंबर बी। तो ये थोड़ा सा प्रेजेंस ऑफ माइंड को वहाँ पे रखिएगा। क्वेश्चन भले ही जितना हार्ड हो, आप उसको लास्ट में ज़रूर, हाँ पहले आप प्राइमा फेसी उन सब क्वेश्चंस को कर लीजिए जो आसान है, ठीक है, बट क्वेश्चंस पे हैव अ लुक, थोड़ा सा ध्यान से देखिए, थोड़ा सा डीप ब्रीथ करके आप क्वेश्चन को ऑब्जर्व करिए। Which of the following is not objective of NITI Aayog? इनमें से कौन सा ऑब्जेक्टिव नहीं है नीति आयोग का? करिए इस क्वेश्चन को वीडियो को पॉज करके। आंसर यहाँ पे होगा it provides a critical direction, सही है, थिंक टैंक है बिल्कुल सही, it monitors and evaluates, it offers a platform for resolution, ये गलत होगा बिकॉज ये कोई, अब यहाँ पे ऑड वन आउट लगा सकते हैं कि ये थोड़े से सिमिलर टाइप लग रहे हैं और ये बोल रहा है कि रेजोल्यूशन करेंगे inter state conflict as provider of first and last resort, मतलब सिर्फ यही करेगा, एक तो इंटर स्टेट झगड़े देखेगा, स्टेट्स के बीच में झगड़े देखेगा और सिर्फ यही देखेगा। तो फिर आर्टिकल 131 तो फिर क्या अपना जॉब छोड़ दे वो है आर्टिकल 131 है। आर्टिकल 131 क्या बोलता है, और इस पर मैंने क्वेश्चन भी करवाया था आज टेलीग्राम पे, आपको याद हो, ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन मूल न्यायाधिकार सुप्रीम कोर्ट का है, जहाँ पे वो सेंटर स्टेट्स और स्टेट्स के बीच में झगड़े देखता है, एंड ये उसका ओरिजिनल ही नहीं, एक्सक्लूसिव जुरिस्डिक्शन, यानी कि उसके अलावा कोई नहीं देखता, देख सकता। तो नीति आयोग को वैसे ही हट गया। फिर नीति आयोग एक थिंक टैंक है, एक एडवाइजरी बॉडी है, कोई ऐसा नहीं कि झगड़े देख रहा है कि, और झगड़े देख भी नहीं सकता है। क्यों? क्योंकि नीति आयोग आपका एक एक्स्ट्रा कॉन्स्टिट्यूशनल या फिर एग्जीक्यूटिव बॉडी है, संवैधानिक निकाय नहीं है, कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी नहीं है। कॉन्स्टिट्यूशन में जो लिखा होता है, जैसे कि इंटर स्टेट काउंसिल आर्टिकल 263 उसके सेटअप की बात करता है, तो वो तो कर भी सकता है, ये नहीं कर सकता है। चलो भाई स्टैट्यूटरी भी होता तो भी समझ में आता था जो लॉ के द्वारा क्रिएट किया गया हो, कि पार्लियामेंट में लॉ पास किया गया तो उसके थ्रू बॉडी को क्रिएट किया गया, ये तो एक एग्जीक्यूटिव बॉडी है, एग्जीक्यूटिव रेजोल्यूशन सरकार लाई है ये, ठीक है। अब आते हैं डेटा और फैक्ट, जहाँ पे स्टेटमेंट में होते हैं क्वेश्चन, ठीक है। तो ये थोड़ा सा आपको ध्यान रखना है, जहाँ पे डेटा होता है खासकर वो थोड़ा सा वहाँ पे आपको कॉशियस हो जाना है, बिकॉज उसके गलत होने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। अब रीज़न क्या है इसके पीछे का लॉजिक क्या है कि गलत होने के चांसेस होते हैं, बिकॉज उसको चेंज करना काफ़ी आसान है। मैं 50 का 100 करना आसान है मेरे लिए, बट एज़ कंपेयर टू मैं वर्डिंग्स को चेंज करूँ।
करिए क्वेश्चन को। In the first Lok Sabha the single largest party in the opposition was the Swatantra Party. In the Lok Sabha, leader of opposition was recognized for the first time in 1969. In the Lok Sabha, if a party does not have a minimum of 75 members, its leader can, uh, cannot be recognized as the leader of opposition. तो मैं सबसे पहले जब भी इस तरह के क्वेश्चन आए जहाँ पे मल्टीपल स्टेटमेंट हो और थोड़े से टफ लगे स्टेटमेंट्स, तो गो विद की किसको मैं सबसे पहले हिट कर सकता हूँ, कौन सा लो हैंगिंग फ्रूट है, कौन सा सबसे आसान स्टेटमेंट है जिसको एलिमिनेट करना मेरे लिए आसान होगा। In the Lok Sabha if a party does not, क्योंकि यहाँ पे डेटा है तो I would go into this, मैं स्टार्ट करूँगा थर्ड से। If a party does not have a minimum of 75 members, its leader can not be recognized as a leader of opposition. जबकि ये आपका गलत है। क्यों? क्योंकि लीडर ऑफ अपोजिशन का तमगा लेने के लिए 10% मिनिमम सीट्स आपको सिक्योर करनी है, 10%, और वो 550 का जो टेन, फाइव फिफ्टी का जो 10% होता है वो 75 तो नहीं होता है, ठीक है। तो ये आपका गलत हो जाएगा और सिर्फ इतने को ही एलिमिनेट करना था और आपका सही आंसर आ गया था ऑप्शन नंबर बी 2 ओनली। यहाँ पे जो ऑप्शन है वो मैंने अपने हिसाब से सेट नहीं किए हैं, जैसे एग्जाम में आए थे वैसे ही मैंने यहाँ पे रखे ऑप्शंस, तो अपने आप जो पहला वाला है वो गलत हो गया। ठीक, अगले क्वेश्चन पे आते हैं। With reference to Asian Infrastructure Bank consider the following statements. AIIB has more than 80 members nations. Uh, India is the largest shareholder in AIIB, and that is Asian Infrastructure Investment Bank, and AIIB does not have any member from outside Asia. देखिए यहाँ पे भी डेटा है, राइट। डेटा दो तरह के हो सकते हैं। एक तो बहुत ही स्पेसिफिक होगा कि 80 ही मेंबर है, यहाँ पे क्या था 75 मेंबर, अगर यहाँ लिख देता 80 मेंबर कि मतलब AIB में 80 मेंबर्स हैं, देन उसके बहुत ज़्यादा चांसेस थे कि वो गलत होता। उसमें 80 है, अगर 79 हुआ तो भी गलत, 81 हुआ तो भी गलत। यहाँ क्या है, AIB has a, has more than 80 member nations, यानी 81 है तो भी सही होगा, 82 है तो भी सही है, 83 है तो भी सही होगा, 84 है तो भी सही होगा, ठीक। यानी कि इसने ये जो कीवर्ड ऐड किया है इसने इसलिए ऐड किया है कि फॉर एग्जांपल ऐसा ना हो कि जब मैंने पेपर बनाया, इस क्वेश्चन को सेट किया, फॉर मैं एग्जामिनर के पर्सपेक्टिव से बोल रहा हूँ, और ये जब एग्जाम हुआ तो कोई एक दो मेंबर और आ गया पता चला, तो ये मेरा स्टेटमेंट गलत ना हो उस केस में भी, ठीक। तो इस केस में डेटा गलत होने के चांसेस कम रहते हैं, मैं आपको बता दूँ। फिर दूसरे तीसरे को पढ़िए। India is the largest shareholder in this, extreme keyword है, कोई और कंट्री होगा अपने आप ही स्टेटमेंट गलत हो जाएगा। AIB does not have any member from outside Asia, Asia के बाहर से अगर एक भी मेंबर कंट्री हो गया अपने आप स्टेटमेंट गलत हो गया। अगर सिर्फ आप एक ही ऑप्शन को एलिमिनेट कर दें, खत्म, पहला वाला सही है। नाइनटीन्थ, अब आते हैं एटिमोलॉजी टेक्निक। एटिमोलॉजी का मतलब होता है कि आप क्वेश्चन के वर्डिंग्स पे जाएंगे और उससे क्वेश्चन निकालेंगे। वर्ड्स का खेल होता है etymology. First question based on etymology. Mission Indradhanush aim set, अभी एक्सट्रीम कीवर्ड वाले पे भी आएंगे। मिशन इंद्रधनुष का उद्देश्य क्या है? इंद्रधनुष अगर इंद्रधनुष नाम रखा गया है तो कुछ रीज़न होगा उसके पीछे, लॉजिक होगा। इंद्रधनुष हमें पता है इसमें कितना होता है, ये रेनबो बोलते हैं, यानी कि सेवन कलर्स होते हैं, यानी कि बहुत मल्टीपल कलर्स होते हैं। Reducing child deaths due to pneumonia specific है, याद करो जो पिग डेवलपमेंट है नॉर्थ वेस्टर्न रीजन वाला स्टेटमेंट था, काफ़ी स्पेसिफिक हो गया था। Reducing the impact of rota virus specific हो गया। एलिमिनेशन ऑफ मैटरनल टेटनस, जो माताओं में जो टेटनस होता है उसको हटाना है। फुल इम्यूनाइजेशन ऑफ चिल्ड्रन। अब आप खुद ही सोचो, इंद्रधनुष, हैविंग सेड that इंद्रधनुष रेनबो, और हैविंग सेड that कि कोई भी अगर नाम रखा जाएगा किसी भी चीज़ का तो उसके पीछे कुछ लॉजिक होगा, है ना। अगर गवर्नमेंट किसी भी स्कीम का कुछ नाम रख रही है तो लॉजिक होगा उसका। तो जैसे जीवन ज्योति बीमा योजना, वो क्या इंश्योरेंस है कि आपकी जो जीवन की जो ज्योति है वो जलती रहेगी, है ना, तो इंश्योरेंस स्कीम है वो। इंद्रधनुष फुल इम्यूनाइजेशन ऑफ चिल्ड्रन का, ये देख तो स्पेसिफिक नहीं है, वाइड है, है कि नहीं। Full immunization of children, option number fourth. Twentieth, which of the following statements about Tattvabodhini Patrika is correct? कौन सा तत्वबोधिनी पत्रिका के संबंध में निम्नलिखित में से कथन सही है? It is promo-, it promoted a systematic study of India's past in the Bengali language. It promoted a systematic study of India's past through Sanskrit sources, Persian sources, Western sources. तो किस सोर्स में इसने प्रमोट किया है, बस आपको ये बता, बताना है। तो चलिए पढ़ते हैं ये कैसा नाम लग रहा है, तत्वबोधिनी पत्रिका। तत्वबोधिनी पत्रिका ये बंगाली नेम है, तत्वबोधिनी। फिर भी नहीं रिलेट कर पा रहे हैं, रिकॉल करिए तत्वबोधिनी सभा, जिसका गठन किसने किया था, जिसका स-, गठन किसने किया था, किसने तत्वबोधिनी पत्रिका ब-, बनाई थी, कमेंट में आप बताएंगे। 1839 में टैगोर जी की फा-, फैमिली से बिलोंग करते थे, बताइए कौन थे वो? हम्म? तो वो थे हमारे देवेंद्रनाथ टैगोर, जिन्होंने कि 1839 में तत्वबोधिनी सभा बनाई। अब देवेंद्रनाथ टैगोर ये कहाँ से बिलोंग करते थे? टैगोर ये सब लोग कहाँ से? बंगाल से बिलोंग करते थे, खत्म। वैसे भी तत्वबोधिनी पत्रिका बंगाली, पर्शियन तो बिल्कुल नाम नहीं है, वेस्टर्न भी नाम नहीं है, ठीक है। संस्कृत तो थोड़ा सा ठीक है ले सकते हैं, संस्कृत में क्या अम अम लास्ट में लगा रहता है, ठीक है, पुष्यम दुष्यम ऐसे करके नाम होते हैं संस्कृत में। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट यहाँ पे सही आंसर होगा। एटिमोलॉजी, आपने वर्डिंग्स को पढ़ा। What is the name of the scheme launched to fund infrastructure and social development projects in the Northeast for a period of 4 years from 2022 to 23 to 25-26? PM Dhruv, Divine, FME, NERLP. इस तरह का ही एक सवाल CGL mains 2022 में था, एक नहीं मल्टीपल क्वेश्चंस आए थे, और इसे से मैं बोल रहा हूँ उसको अगर आपने नहीं देखा है प्लेलिस्ट प्लीज़ देखा भी है फिर भी रिवाइज करके जाइएगा, ठीक है, प्लीज़। अब यहाँ पे देखिए, अगर कोई भी ये जो नाम है तो शॉर्ट फॉर्म होगा किसी चीज़ का, शॉर्ट फॉर्म होगा। जो हमारी करंट गवर्नमेंट है वो इसी तरह से स्कीम के नाम रख रही है, ध्रुव, डिवाइन, एफएमई, तो वो ताकि उसका भी पर्टिकुलर नाम निकले, कुछ डिवाइन, डिवाइन है बहुत अच्छा है, ध्रुव ऐसे करके, और उसका कुछ मतलब भी हो, वो शॉर्ट फॉर्म हो।
नॉर्थ ईस्ट, ये जो लास्ट के जो है ना नॉर्थ ईस्ट, इतना पकड़ना था। I know exam like condition में, स्ट्रेसफुल कंडीशन में इट इज़ नॉट ईजी इन सारी चीज़ों को पकड़ना, लेकिन मेरा ये है कि अगर आपने पकड़ लिया मेरे ये कहने से तो मेरा काम हो गया, ठीक है। क्योंकि ये CGL mains में आप जब वो अगर आपने वीडियोस देखे होंगे तो आपने इस चीज़ को ऑब्जर्व किया होगा, मैंने वहाँ पे कई क्वेश्चंस ऐसे करवाए हैं आपको, ठीक है। तो उन क्वेश्चंस को आप पढ़ के नहीं क्लियर कर सकते थे, आप पिछले दो साल का तीन साल का करंट अफेयर पढ़ के नहीं जा सकते वहाँ पे, लेकिन ये चीज़ें, यही चीज़ें हैं जो आपको वहाँ पे एज दिलाएंगी बाकियों से। 22, the ministry of heavy industries and public enterprise consist of, किस भारी उद्योग और लोक उद्यम मंत्रालय किन से मिलकर बना है? Department of heavy industries and the department of promotion of, I hope आपने स्टेटमेंट पढ़ लिए होंगे। सबसे बेटर आपको स्टेटमेंट कौन सा लग रहा है? Ministry of heavy enterprises, heavy industries भी और पब्लिक एंटरप्राइजेस भी। ऑप्शन नंबर डी, जो डिपार्टमेंट ऑफ हैवी इंडस्ट्री की बात कर रहा है, डिपार्टमेंट ऑफ पब्लिक एंटरप्राइज की भी बात कर रहा है। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे सही आंसर होगा। अगेन यहाँ पे भी एटिमोलॉजी का खेल था, ठीक है। ये दो कीवर्ड्स मुझे ऑप्शन नंबर डी में ही मिल रहे थे। Now coming on to the extreme keywords technique. ये टेक्निक ये बोलती है कि जो एक्सट्रीम कीवर्ड वाले स्टेटमेंट होते हैं, जैसे कि all, never, none, any, no, drastic, consistently, ये जनरली स्टेटमेंट वाले जो, कीवर्ड्स वाले जो स्टेटमेंट होते हैं वो गलत होते हैं जनरली, ठीक। इसके ऑपोजिट कैसे कीवर्ड होते हैं? जनरली, समटाइम्स, फ्यू, मतलब इस तरह के जो स्टेटमेंट है जहां एग्जामिनर खुद को बचाना चाह रहा है कि अगर कुछ भी हुआ तो मैं बच जाऊंगा, है ना। अगर मैं बोल रहा हूँ कि अभी हम क्वेश्चन देखेंगे तो वहाँ समझ में आएगा, ठीक है। चलिए करते हैं क्वेश्चंस को। Consider the following statement about Stone Age in India. Different periods are identified on the basis of type and technology on stone tools. There are no regional variations in the type and, uh, technology of tools in different periods. Stone Age cultures of different periods evolved uniformly in a neat uni, uh, unilinear fashion all over the subcontinent. कोई रीजनल वेरिएशन है ही नहीं in the type and technology of tools in different periods. दिमाग लगाइए, स्टोन एज जो है डिफरेंट डिफरेंट जगहों मिला, उसमें कोई रीजनल वेरिएशन है ही नहीं। सर यहाँ से एक गांव से दूसरे गांव में जाने में रीजनल वेरिएशन हो जाते हैं, और आप बोल रहे हैं स्टोन एज में क्योंकि जो डिफरेंट साइट है वहाँ एक, आ, मतलब डिफरेंट पीरियड में कोनो रीजनल वेरिएशन नहीं है। ये तो बहुत ही एक्सट्रीम स्टेटमेंट हो गया। एलिमिनेट करना था इसको, ठीक है।
या तो वन होगा या थ्री होगा। Different periods are identified on the basis of the type and technology of stone tools. Journalistic है ना तो कोई एक्सट्रीम कीवर्ड है ना तो डेटा फैक्ट है जिससे स्टेटमेंट गलत होने के चांसेस हैं। बट थर्ड देखिए, stone age cultures of different periods evolve uniformly in a neat unilinear fashion all over the subcontinent. All extreme keyword है। अब मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि ऑल देखते ही बस गलत है गलत है, ओनली देखते ही नो देखते ही गलत है गलत है। ये मैंने लॉजिक बताया ना, और वो आपको भी वहाँ पे समझना है थोड़ा सा कि स्टोन एज कल्चर्स, अब मुझे दोनों में से एक को चुनना, ये बात तो तय है, ठीक। मुझे उसमें तो कोई कोई कमी नज़र नहीं आ रही है ना तो कोई एक्सट्रीम कीवर्ड ना कोई डेटा फैक्ट, कंसिडरिंग कि मुझे कुछ पता नहीं स्टोन एज के बारे में। ये थर्ड में क्या, stone age cultures of different periods, different periods के यूनिफॉर्मली इवॉल्व हुए। यूनिफॉर्मली मतलब ऐसा नहीं कि कोई अलग अलग तरह से इवॉल्व हुआ, और बहुत ही नीट और यूनिलिनियर फैशन में इवॉल्व हुए, और वो भी हर जगह। कितना एक्सट्रीम, मतलब बहुत ज़्यादा तो नहीं, लेकिन एक्सट्रीम, ये भी एक्सट्रीम की कैटेगरी में आएगा। आंसर होगा option number A, one only. Consider the following statement, other than those made by humans nanoparticle do not exist in nature. मतलब कि other than made by humans, यानी कि जो ह्यूमंस ने बनाए हैं वही नैनो पार्टिकल एग्जिस्ट करते हैं नेचर में। नेचर के खुद के नैनो पार्टिकल है ही नहीं। मतलब मान लेते नहीं है, मान लेते हैं कि आज तक किसी साइंटिस्ट को मिले हैं, लेकिन ये बोलता है ही नहीं, ये तो गलत हो गया। मतलब मैं एक समय को ये भी रख लेता हूँ, जब, जब अगर मैं एग्जामिनर हूँ, मैं इसको स्टेटमेंट को ब-, बना रहा हूँ, तो मैं तो यही पूरा अपना वो लेके चलूँगा ना कि ये बाद में डिस्प्यूट ना हो। पता चला कहीं से कोई स्टूडेंट उठा के ला, ले आया, या फिर वैसे तो होते हैं लेकिन मान लो कि नहीं भी होते, मुझे नहीं पता है, मैं पेपर बना रहा हूँ, लेकिन अगर फॉर एग्जांपल कोई अगर एक भी नैनो पार्टिकल अगर नेचर नेचुरली एग्जिस्ट करता हुआ, स्टेटमेंट गलत हो गया, ख़त्म। तो ये गलत, ये गया, ये गया, या तो दो होगा, सॉरी तीन अपने आप सही हो गया, तीन अपने आप सही हो गया। नैनो पार्टिकल ऑफ सम, देख रहे हैं सम जर्नलिस्टिक है, ये वाले सही होते हैं statement generally. Nanoparticle of some commercial products which enter the environment are unsafe for humans. बिल्कुल। Nanoparticle of some metal, metallic oxide are used in the manufacture of some <laughs> cosmetics. देख रहे हैं कितना, अ, आराम आराम से हल-, हौले हौले आप ले रहा है, ठीक है। एक्सट्रीम कीवर्ड नहीं, option number D. Twenty fifth, with reference to the New York declaration of on forest, which of the following statements are correct. देख सकते हैं कितने लंबे चौड़े से स्टेटमेंट आपको देखने को मिलेंगे, लेकिन आपने घबराना नहीं है। It was the first endorsed at, it was first endorsed at the United Nations Climate Summit in 2014. थोड़ा सा फैक्ट टाइप है। It endorses a global timeline to end the loss of forest. Journalistic type लग रहा है, थोड़ा सा डेफिनेशन टाइप लग रही है। डेफिनेशन एक्सप्लेनेट, जो सेल्फ एक्सप्लेनेटरी स्टेटमेंट्स होते हैं जनरली सही होते हैं, ठीक है। थोड़ा छोटा सा टिक लगा लूँगा इस तरह से मैं, ठीक है, ताकि मुझे ये लगे कि हाँ अब आप पेपर में आपके पास होगा तो वन टू थ्री फोर लिख के उसमें आप ये एक्टिविटी कर सकते हैं, बिकॉज वहाँ पे तो आपके पास इस तरह से, अ, पेन चलाने का ऑप्शन नहीं होगा ना। तो छोटा स्टिक लगा लिया कि मेरे दिमाग में ये रहे कि हाँ अगर मुझे फॉर एग्जांपल ये है और ये, और मान लेते हैं कि छोटा सा मैंने यहाँ पे क्रॉस लगा लिया, तो इन दोनों में फिर मैं इसको कंसिडर करूँगा, समझ रहे हैं आप, ठीक है। It is a legally binding international declaration. ध्यान रखना कभी भी लीगली बाइंडिंग लिखा हो ये एक्सट्रीम कीवर्ड के तहत गिना जाएगा। कोई भी चीज़ जनरली लीगली बाइंडिंग नहीं होती है, ठीक है, तो छोटा सा क्रॉस लगा लिया। अभी पूरी तरह से मैं हंड्रेड परसेंट वो नहीं बोल रहा हूँ कि सही होगा, दूसरा वाला तीसरा वाला गलत होगा। मैं अगर मुझे और अगर लो हैंगिंग फ्रूट मिल गया, लो हैंगिंग स्टेटमेंट मिल गया, तो मेरा और काम आसान हो जाएगा। It is endorsed by the government's big companies and indigenous communities. देखिए जर्नलिस्टिक है, है ना, कोई एक्सट्रीम कीवर्ड, डेटा, फैक्ट इस तरह से नहीं, छोटा सा टिक लगा लिया। India was one of the signatories at its inception. जब ये बना था, यानी जब ये इंसेप्शन हुआ था इसका, तो India one of the signatories था इसका, जब ये बना था तब, ठीक। ऐसा नहीं है। पहली बात, पहली बात वो ऐसा नहीं है कि इंडिया उस समय सिग्नेटरी था जब ये बना था। इंडिया ने बाद में अगर हो सकता है मेंबरशिप ले ली हो, मान लेते हैं, नहीं पता इसके बारे में, फिर भी तीसरा वाला लीगली बाइंडिंग वाला आप एलिमिनेट कर सकते थे। थर्ड वाला जैसे आप एलिमिनेट करते हैं आपके ये दोनों ऑप्शन उड़ जाते हैं, ठीक है ना। One two four and two and five, यानी दो तो पक्का सही होगा, और वो हमने छोटा सा टिक भी लगा लिया, अब उसको बड़ा भी कर सकते हैं हम लोग, ठीक। तो दो सही हो गया अपने आप। एक चार और पाँच में एक चार या तो दोनों सही होंगे या फिर पाँचवा सही होगा, ठीक है। एक सेकंड रुको, चल क्यों नहीं रहा, एक चार या फिर पाँचवा। India was one of the signatories at its inception, ये बात गलत है बिकॉज इंडिया इंसेप्शन के समय में इसका सिग्नेटरी नहीं था। आंसर यहाँ वन, वन टू फोर हो जाएगा। आई कंप्लीटली एडमिट कि तीसरे को एलिमिनेट करने के बाद थोड़ा सा टफ था इस क्वेश्चन में, बाकी दो ऑप्शन, बाकी एक ऑप्शन को एलिमिनेट करना डी वाले को, बट हाँ दो ऑप्शन फिर भी आपने एलिमिनेट कर लिए थे। Question number twenty six, which of the following statement about Pradhan Mantri Gram Sadak Yojana are correct? Pradhan Mantri Gram Sadak Yojana के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? It is a part of Government of India's poverty reduction strategy. It is a centrally sponsored scheme for rural development. It provides connectivity in rural areas. बताइए। It is a part of Government of India's poverty reduction strategy. बिल्कुल, ग्राम सड़क योजना कनेक्टिविटी बैठेगी, बेटर रिसोर्स एलोकेशन हो पाएगा, बेटर कनेक्टिविटी होगी तो किसी न किसी तरह से भाई पॉवर्टी तो रिड्यूस होगी ही, सिंपल सी बात है, ठीक। अगर मान लो कि मैं अभी गांव में हूँ, ठीक है, मैं किसान हूँ, मुझे अपना प्रोड्यूस बेचने के लिए शहर में जाना पड़ता है, तो अगर बेटर कनेक्टिविटी होगी, ग्राम सड़क होगा, तो मैं बेटर तरीके से जा पाऊँगा, जल्दी जा पाऊँगा, ऑब्वियस सी बात है। तो पॉवर्टी रिडक्शन स्ट्रैटेजी में हेल्प करेगी। सेंट्रली स्पॉन्सर्ड है, इट प्रोवाइड्स कनेक्टिविटी, ठीक है। आंसर ऑप्शन नंबर फर्स्ट होगा वन टू एंड थ्री, ठीक है। यहाँ पे कोई ऐसा एक्सट्रीम कीवर्ड डेटा फैक्ट इस तरह से मुझे देखने नहीं मिल रहा है। Now consider the following statement. Petroleum and Natural Gas Regulatory Board, P G, uh, sorry, PNGRB is the first regulatory body set up by the Government of India. One of the tasks of PNGRB is to ensure competitive markets for gas. Appeals against the decisions of PNGRB go before the appellate tribunals for electricity. बताइए नाउ ये पहला ही रेगुलेटरी बॉडी है। It is the first regulatory body. Extreme keyword है, first, last, never, none, all, any, ठीक है, पहला है। इसके पहले अगर कोई बना होगा अपने आप ही गलत हो गया स्टेटमेंट। और वैसे भी चारों ऑप्शन मुझसे चीख चीख के क्या बोल रहे हैं, या तो हम में से कोई एक गलत है या फिर हम तीनों ही सही हैं, हम में से कोई दो गलत तो नहीं हो सकते हैं। अब एक को तुरंत आपने एलिमिनेट किया, तीनों गए, ऑप्शन नंबर बी Two and three only. बाकी इसमें मुझे कोई डेटा फैक्ट या फिर कोई किसी तरह का एक्सट्रीम कीवर्ड देखने भी नहीं मिल रहा है। Question number 29, with reference to India's desert national park which of the following are correct? It is spread over two district, मान सकते हैं, ठीक है, एक डेटा लिखा हुआ है। There is no human habitation inside the park. It is one of the natural habitats of the great Indian bustard. कोई ह्यूम, कोई ह्यूमन हैबिटेशन है ही नहीं, मतलब कि ये है कि डेजर्ट नेशनल पार्क में जाएंगे कोई, कोई भी ह्यूमन हैबिटेशन नहीं। अगर वहाँ पे मैं जाऊँ, ठीक है, वहाँ पे जैसे फॉर एग्जांपल ये क्वेश्चन आया, ठीक है, ये क्वेश्चन आया, मैं वहाँ जाऊँ डेजर्ट नेशनल पार्क में और ह्यूमन हैबिटेशन बसा दूँ जाके, इस स्टेटमेंट को गलत करने के लिए, मतलब अगर एक भी होगा, फॉर एग्जांपल मान लेते हैं, अब ऐसा तो है नहीं एग्जामिनर गया होगा या फिर कोई डेटा रिपोर्ट पड़ी होगी कि नहीं यहाँ एक भी नहीं है, या फिर जिसने रिपोर्ट बनाई होगी छान छान के देखा होगा एक भी नहीं है, पता चला वो गया होगा उसके बाद किसी ने ह्यूमन हैबिटेट थोड़ा सा झोपड़ी बना ली होगी, ठीक है। तो ये स्टेटमेंट आपका एक्सट्रीम कीवर्ड, एक्सट्रीम स्टेटमेंट है, ठीक है। तो दो एलिमिनेट करेंगे तो अपने आप option number third one and three only आ जाएगा। Though coffee and tea both are cultivated on hill slopes, there is some difference between them regarding their cultivation. In this context, consider the following statements. Coffee plants require a hot and humid climate for, of tropical areas, whereas tea can be cultivated in both tropical and subtropical areas. Coffee is propagated by seeds, but tea is propagated by stem cuttings only. Coffee plants require hot and humid climate of tropical areas, बात बिल्कुल सही है, हमें नॉलेज के बेसिस से भी पता है। Whereas tea can be cultivated both tropical and sub, uh, uh, subtropical areas. कैसे? हमें पता है कि टी अगर आप देखो तो साउथ इंडिया में भी अगर आप जाओ, तमिलनाडु में ऊटी वगैरह में, तो वहाँ पे भी आपको चाय बागान देखने मिल जाएंगे, ठीक है, जो कि ट्रॉपिकल एरिया में आता है। हमें पता है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के जितने भी हमारा नीचे एरिया आता है वो ट्रॉपिकल आता है, ट्रॉपिकल रीजन है, और उससे ऊपर सब ट्रॉपिकल है। तो हमें पता है कि जो दार्जिलिंग वाला हिस्सा है इन दी वेस्ट बंगाल या फिर असम वगैरह, ये ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के ऊपर है, तो ये स्टेटमेंट आपका सही है। और फिर ये देखिए ओनली एक्सट्रीम कीवर्ड है, तो हम थोड़ा सा पढ़ लेते हैं। मतलब कॉफ़ी को सीड या फिर, ठीक है, प्रोपेगेटेड बाई सीड्स, बट जो टी है उसको सिर्फ स्टेम कटिंग से ही वो किया जा सकता है। अगर किसी और मेथड से, जैसे सीड मेथड से भी इसको कर दिया किया जाए किया जाता होगा तो अपने आप ही गलत हो गया। और फिर ओनली लिखा हुआ है, ओनली इसीलिए लिखता है एग्जामिनर ओनली ऑल ऑलवेज, ताकि वो उस स्टेटमेंट को पूरी तरह से गलत प्रूव कर सके, ठीक है। अगर वो ओनली ना लिखे तो फिर लोग कन्फ्यूजन में आ जाएंगे, हाँ यार होता तो स्टेम कटिंग से ही ज़्यादातर है, ज़्यादातर है, तो इस वजह से ये सही होगा। लेकिन आप समझ सकते हैं कुछ लोग बोलेंगे नहीं स्टेम कटिंग से नहीं सीड से भी होता है, तो फिर क्या होगा, एग्जामिनर क्या कंसिडर करेगा। तो इस वजह से उसने दिल देखने ओनली बस इसी से ही होता है, ताकि वो ये दिखाना चाह रहा है कि ये स्टेटमेंट गलत है, ठीक है। Option number A one only. 31, which, uh, which of these is not a characteristic of a free enterprise economy? इनमें से कौन सी मुक्त उद्यम अर्थव्यवस्था की विशेषता नहीं है? All economic decisions are taken by the economic planners. Factor rewards are based on the productivity of factor of production. Economic decisions are regulated by the market. Decisions are based on the forces of demand and supply.
ठीक, हमें फ्री एंटरप्राइज इकोनॉमी के बारे में कुछ भी नहीं पता, बट फिर भी हम स्टेट इस क्वेश्चन को कर सकते हैं। कैसे? बाकी अगर हम देखें तीनों जर्नलिस्टिक हैं, सेल्फ एक्सप्लेनेटरी हैं, कोई डेटा, कोई एक्सट्रीम कीवर्ड, कोई फैक्ट नहीं है, ऑल एक्सट्रीम कीवर्ड है। All economic decisions are taken by the economic planners. कोई भी अगर इकोनॉमिक डिसीजन इकोनॉमिक प्लानर्स के अलावा लिया गया, अपने आप स्टेटमेंट गलत हो जाएगा। Thirty two, due to some reasons if there is a huge fall in the, मान लो कि कुछ कारणों की वजह से there is a huge fall in the population of species of butterflies, what could be the likely consequence. अगर मान लो कि बटरफ्लाई की जो पॉपुलेशन एकदम से कम हो जाए तो उसका क्या परिणाम होगा? Pollination of some plants, some plants could be adversely affected, कुछ पौधों का, सम जर्नलिस्टिक है, सही होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। There could be a drastic increase in the fungal infection of some cultivated plants, some भी है, ड्रास्टिक भी है, ये तो मीठे में नमक है। कैसा कि मतलब सम कल्टिवेटेड प्लांट्स में ड्रास्टिक इंक्रीज हो सकता है फंगल इन्फेक्शन का। अब भाई ऐसा बटरफ्लाइज का और फंगस से तुमने क्या कोई रिलेशनशिप पढ़ा है क्या कि बटरफ्लाई और फंगल का रिलेशनशिप ऐसा होता है कि अगर बटरफ्लाई सारे फंगस को खाती रहती हैं जा जा के, और अगर बटरफ्लाइज एकदम से कम हो गई तो एकदम से फंगस बढ़ जाएगा। वियर्ड है कि नहीं है? ठीक है, और एक्सट्रीम भी ड्रास्टिक इंक्रीज, बहुत भयंकर इंक्रीज, ये ओवर एम्फेसाइजिंग कीवर्ड लिखा हुआ है, जानबूझ के ड्रास्टिक वर्ड को इंक्रीज किया गया। मतलब वैसे तो इंक्रीज भी नहीं होगा, लेकिन ड्रास्टिक वर्ड को उसने इसलिए ऐड कर दिया है ताकि इस स्टेटमेंट को पूरी तरह से वो गलत प्रूव कर सके। आंसर वन ओनली। ठीक, थर्ड अपने आप से हो गया, it could lead, it could lead, could lead, could, may, ठीक है, ये सारे जो कीवर्ड हैं आप इनको जो जर्नलिस्टिक वाले हैं उसमें आप ऐड करेंगे। ठीक है, कुड हो गया, मे हो गया, ठीक है, माइट हो गया, ठीक है, ये सारे जनरली, सम, फ्यू। ठीक है, अगले क्वेश्चन पे आते हैं, question number thirty three. Consider the following statement. Under Ramsar Convention, it is mandatory on the part of the government of India to protect and conserve all the wetlands in the uh, territory of India. The Wetlands Rules 2010 were framed by the Government of India based on the recommendation of Ramsar Convention. The Wetland Rules 2010 also encompass the drainage area or catchment area of the wetland as determined by the authority. Now, under Ramsar Convention, it is mandatory on the part of mandatory है, ठीक है, हो सकता है, बट फिर भी थोड़ा सा मैंडेटरी हल्का सा एक्सट्रीम की साइड में जा रहा है, और वो I won't say completely, but हाँ slightly on the part of the government of India to protect and conserve all the wetlands in the territory of India. सारे जो वेटलैंड्स है उनको प्रोटेक्ट करना है, ऐसा रामसार कन्वेंशन नहीं। रामसार कन्वेंशन, रामसार एक सिटी है, सभी को पता होगा, ईरान में, और वहाँ पे कन्वेंशन हुआ था टू प्रोटेक्ट द वेटलैंड्स और वेटलैंड को प्रिजर्वेशन के लिए। अभी हमारी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने एक स्कीम भी लॉन्च करी जिसका नाम एम से स्टार्ट होता है, जरा कमेंट बताइए। और हमें पता है कि जैसे मैनग्रोव्स वगैरह हो गया, ठीक है, वेटलैंड से, तो जो रामसार साइट्स हैं, आप सुनते रहते हैं कि ये रामसार साइट में डिक्लेयर हो गया, ये रामसार साइट बन गया इंडिया में, तो उनको प्रोटेक्ट करना होता है। पहली हमारी रामसार साइट कौन सी थी? चिल्का लेक थी इंडिया में, तो उनको प्रोटेक्ट करना होता है, ना कि ऑल द वेटलैंड। अब इंडिया में इतने सारे आर्द्र भूमि, इतने सारे वेटलैंड है, सबको प्रोटेक्ट करने का थोड़ी ना मैंडेटरी होगा रामसार कन्वेंशन में, ऐसे तो कोई कंट्री सिग्नेटरी नहीं बनेगी इसके। ये आपका एक्सट्रीम है, ठीक है, गया।
तीन अपने आप सही हो गया। दूसरे को चेक करते हैं। The wetland rules 2010 were framed by the government of India based on the, बिल्कुल कितना जर्नलिस्टिक है, जर्नलिस्टिक है ये, ठीक है, सेल्फ एक्सप्लेनेटरी है कि इसको गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने जो रूल बनाए थे वो रामसार कन्वेंशन के बेसिस बनाए थे। ऑब्वियस सी बात है, ये 1973 में कन्वेंशन हुआ था, इसके कुछ ना कुछ तो ध्यान में रखा ही होगा, ऐसे तो नहीं लिख रहा नहीं सारे ही जो रखे हुए थे रामसार में सारे के सारे ही ले लिया गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, तब गलत होता, कुछ ना कुछ तो इंस्पिरेशन लिया ही होगा, से ड्रॉ किया ही होगा, दूसरा भी होगा, इसलिए ऑप्शन नंबर सी आंसर होगा, ठीक है, बिकॉज करेक्ट पूछा है। हमेशा ध्यान रखें कि करेक्ट पूछा है फिर not correct. What are the significances of a practical approach to sugarcane production known as Sustain Sugarcane Initiative? There uh, seed cost is very low in this compared to the conventional method of cultivation is very low, ठीक है। Drip irrigation can be practiced very effective, can be है, जर्नलिस्टिक टाइप है, सही होने के चांसेस होते हैं। There is no application of chemical inorganic fertilizer at all in this. देख रहा हूँ, पहले इसने यहाँ पे नो ऐड किया, फिर यहाँ एट ऑल ऐड किया, वो बचना चाह रहा है पूरी तरह से कि मतलब इस यहाँ पे कोई केमिकल या फिर इनऑर्गेनिक फर्टिलाइजर का कोई यूज़ नहीं, जरा सा भी यूज नहीं। वो बोल रहा भाई मैं गलत हूँ, तुम समझ नहीं पा रहे हो, <laughs> ठीक है। तो ये तीसरे वाला गलत हो गया यहाँ पे, ऑप्शन नंबर ये भी गया, ये भी गया और ये भी गया। Answer option number B one two and four. दो दो एक्सट्रीम कीवर्ड है, अब तो ये पक्का गलत होगा, ठीक है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं thirty five. It is possible to produce algae based biofuels, but what is और are the likely limitations of developing countries in promoting this industry? Production of algae based biofuels is possible in seas only and not on continent. यानी कि एल्गे का जो प्रोडक्शन पॉसिबल है वो सिर्फ समुद्र में ही है, कॉन्टिनेंट में पॉसिबल ही नहीं है, मतलब पॉसिबल ही नहीं है। एक्सट्रीम कीवर्ड गलत। तीन अपने आप सही हो गया। सेकंड को चेक कर लेते हैं। <coughs> Sorry, setting up and engineering the algae based biofuel production requires high level of expertise technology until the construction is complete. Self explanatory है, डेफिनेशन है, कहीं एक्सट्रीम कीवर्ड नहीं है, कहीं डेटा कोई फैक्ट नहीं है, सही कंसिडर करूंगा मैं। बिल्कुल टेक्नोलॉजी रिक्वायर होती होगी, नहीं तो तुम्हें ऐसा लगता है कि हर कोई अलगे की खेती, शैवाल की खेती कर रहा होता है कि नहीं? क्यों नहीं करते हमारे यहाँ पे शैवाल की खेती? शायद आपने दी, जबकि होती है, ठीक है, और काफ़ी महंगा भी बिकता है। अगर जैसे एक होता है, क्या नाम होता है उसका, और ग्रीन कलर का होता है, क्लोरेला बोलते हैं उसको, है ना, क्लोरेला। बाकी एल्गे की स्टडी को क्या बोलते हैं? फाइकोलॉजी बोलते हैं। ग्रीन एल्गे को क्लोरोफाइके, ब्राउन एल्गे को क्या बोलते हैं? ब्राउन एल्गे को बोलते हैं फायोफाइके। जैंथोफाइके किसको बोलते हैं? येलो ग्रीन एल्गे को बोलते हैं, ठीक है। रेड एल्गे को रोडोफाइके बोलते हैं। तो ये सारे आपको नाम पता होने चाहिए, ठीक। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, which of the following statement about the revolt of 1857 is correct.
It was a revolt carefully organised and planned by the rajas, nawabs and talukdars. Rumours correct पूछ रहे हैं, ठीक है, तो it wasn't carefully organise plan, ये हम लोगों ने मॉडर्न हिस्ट्री में पढ़ा भी था कि इसमें केयरफुल प्लानिंग लैकिंग थी और ऑल इंडिया एक जो हम बोल सकते हैं थीम वो लैकिंग थी, बहुत ही रीजनल और बहुत ही स्पेसिफिक था ये। Rumours and prophecies did not play any role in its outbreak, मतलब जरा सा भी र्यूमर ने कोई रोल प्ले नहीं किया। सोचो अगर एक र्यूमर भी <laughs> फैला होगा तो अपने आप स्टेटमेंट गलत हो गया कि नहीं, कितना एक्सट्रीम है। The rebel proclamations in 1857 repeatedly appealed to all sections of the population irrespective of their caste and creed. The British succeeded in quickly and easily, ठीक है, quickly and easily controlling the rebels. तीन और चार में ही कोई ना कोई आंसर होगा, ठीक। यहाँ पे मुझे पता है ऑल है, ठीक है, कीवर्ड, और यहाँ पे भी दो दो कीवर्ड है, क्विकली और इजीली, मतलब ब्रिटिशर्स ने बहुत ही तेज़ी से और बहुत ही आसानी से, दो दो एक्सट्रीम कीवर्ड है और इसलिए गलत है फोर्थ वाला। इतनी तेज़ी और इतनी आसानी से भी वो नहीं वो कर पाए थे, ठीक है। आंसर होगा यहाँ पे ऑप्शन नंबर थर्ड, ये करेक्ट है। I know कि थोड़ा सा यहाँ पे एलिमिनेशन थोड़ा सा मुश्किल था, बट कैसे हुआ वो मैंने आपको यहाँ पे बताया। अब वो आप पे डिपेंड करता है कितना आप यूज़ कर सकते हैं। Consider the following statements. Coal sector was nationalized by the government of India under Indira Gandhi. Now coal blocks are allotted on lottery basis. Till recently India imported coal to meet the shortages of domestic supply, but now India is self-sufficient in coal production. तो खुद, खुद ही सोचिए, इंडिया अभी तक कोल को, कोल को इंपोर्ट करता था, लेकिन अब एकदम से सेल्फ सफिशिएंट हो गया। भाई अब ऐसा क्या होगा, कौन सी खदानें मिल गई ऐसी कोल की, ठीक है। थोड़ा सा ये वियर्ड है, थोड़ा सा एक्सट्रीम है बोल सकते हैं, तो तीसरे को एलिमिनेट करना था और आंसर यहाँ पे आ गया था आपका option number first one only, ठीक है। मतलब अभी तक तो हम इंपोर्ट करते थे, लेकिन अब सेल्फ सफिशिएंट हो गए। अब ऐसा क्या हो गया है भाई, अब ऐसा कौन सा चमत्कार हो गया है। हम्म? Thirty eight, which of the following statement is not correct, इनमें से कौन सा सही नहीं है, अब बताइए कौन सा सही नहीं है। उम्मीद करता हूँ आपने स्टेटमेंट, सारे स्टेटमेंट को पढ़ा होगा और क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर लिया होगा। अब अगर आपने सीधे ऑल देखा और मार दिया ना ये, तो अपने एक झापड़ मार लो, ठीक है। मतलब क्यों, क्योंकि देखो पहले आपको नॉलेज यूज़ करना है, ठीक है। ऑल एग्जीक्यूटिव ने पढ़ रखा है कि all executive actions of the government of India taken in the name of president of India, ये स्टेटमेंट सही है। अब मुझे पता है आपके दिमाग में क्वेश्चन आएगा कि हमें कैसे पता चलेगा कि मतलब, देखिए वही मैं बोल रहा हूँ कि अगर मैंने यहाँ पे आपको टेक्निक बता रहा हूँ, ठीक है, और वो आप सात आठ क्वेश्चंस में लगाते हो, उसमें से आपके चार सही हो जाते हैं और तीन गलत हो जाते हैं। मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि नहीं हंड्रेड परसेंट जो भी आप यूज़ करोगे वो सही होगा ही होगा, ठीक है, कुछ हो सकता है एक दो गलत हो जाए, बट आप ये देखिए आप नेट पॉजिटिव में रहेंगे, वो शायद आप समझ पा रहे होंगे। मैं उन लोगों के लिए कह रहा हूँ जो ये फिर देख के बोलने लगे यहाँ पे तो ऑल लिखा हुआ गलत क्यों नहीं हुआ। मैं आपको पहले ही बोल चुका हूँ कि पहले आप नॉलेज का यूज़ करेंगे तब टेक्निक का यूज़ करेंगे। अब जैसे यहाँ पे ऑल है, वैसे तो फिर यहाँ पे टेन परसेंट भी ना तो डेटा है ना ये, तो पूरे फिर सारे स्टेटमेंट पढ़ो, और एक्चुअल में आंसर ये है, ये गलत है। क्यों? क्योंकि इसने क्या किया, पंद्रह की जगह दस कर दिया है, पंद्रह की जगह इसने दस कर दिया। और ये किस अमेंडमेंट से हुआ था, नाइन्टी फर्स्ट अमेंडमेंट से हुआ था, जिसमें कि ये बोला गया था कि काउंसिल ऑफ मिनिस्टर की जो स्ट्रेंथ है वो मैक्सिमम फिफ्टीन परसेंट से एक्सीड नहीं कर सकती of the lower house, that is the house of people, ठीक। और चलिए ये बताइए कि house of people that is Lok Sabha की पहली सिटिंग कब हुई थी?
Now coming on to the eliminate the weird. अब यहाँ पे मैं ये अटॉर्नी जनरली सब कुछ एक्सप्लेन नहीं कर रहा हूँ बिकॉज ये हम कर चुके हैं पहले ही कायदे से, ठीक है। यहाँ पे सिर्फ टेक्निक स्पेसिफिक मैं वीडियो रखना चाहता हूँ। एलिमिनेट दी वियर्ड, जो वियर्ड से स्टेटमेंट आपको कुछ ना कुछ यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। जैसे कि वहाँ पे हमने देखा था कि pig development, uh, pig development in the north west region, है ना। तो वैसे ही भारतमाला परियोजना इज रिलेटेड टू, भारतमाला परियोजना किससे संबंधित है? Interlinking of northern and southern Indian rivers in a garland shape. खुद ही सोचिए, मतलब हम उत्तरी नदियों को लेंगे, जैसे मान लेते हैं कि यमुना और, अ, गंगा की, गंगा और उसकी ट्रिब्यूटरीज को, सदर्न रिवर्स को लेंगे और उसको मिलाएंगे, ऐसा मिलाएंगे कि हार बना देंगे। कितना एक्सट्रीम है, आप खुद ही समझ पा रहे हैं। वहाँ कावेरी रिवर के पीछे दो स्टेट मरे जा, मतलब लड़ाई मराई मचाए हुए हैं साउथ इंडिया में, सिर्फ एक नदी, लिंकिंग तो छोड़ ही दो, एक नदी। और केन बेतवा लिंकिंग प्रोजेक्ट इतना, केन बेतवा कितनी छोटी छोटी नदी है, उनको लिंक करने में कितना बड़ा प्रोजेक्ट उसको माना जाता है। मतलब सारी नॉर्थ की ले लेंगे, सारी साउथ की ले लेंगे और सारी लिंक नहीं करेंगे, अभी यही नहीं, उसको हार बना देंगे। यहाँ क्या जयमाला चल रहा है, हैं? तो पहला वाला गया यहाँ पे, ठीक है। Networks of national highways in India, interlinking of all cities of India through railway, सारी cities, again extreme. Interlinking of all industrial regions through pipelines, network of national highways in India, option number second. Extreme से भी आप इसको कर सकते थे। The value of Indo Sri Lanka trade has consistently increased in the last decade. Uh, textile and textile articles constitute an, uh, an important item of trade between India and Bangladesh. कितना जर्नलिस्टिक है, क्या एक्सट्रीम कीवर्ड कोई डेटा कोई फैक्ट है? नहीं, एक इंपॉर्टेंट आइटम है। अगर ये बोल देता नहीं ये हाईएस्ट ट्रेड वॉल्यूम यही ऑक्यूपाई करता है, सबसे ज़्यादा इसी चीज़ का ट्रेड होता है, तब थोड़ी सी शक के नज़रों से देखने वाला स्टेटमेंट हो जाता है, ठीक है। Now in the last five years Nepal has been the largest trading partner of India. मतलब नेपाल के साथ, नेपाल हमारा लार्जेस्ट ट्रेडिंग पार्टनर होगा, खुद ही सोचिए। मतलब यूएसए, चाइना, रशिया, ये सब नहीं, नेपाल, नेपाल हमारा होगा, ठीक है। तो अगेन ये वियर्ड सा है, ठीक है। तीन को आपने एलिमिनेट करना था, दो ऐसे चले जाते हैं। Now the value of Indo Sri Lanka trade has consistently increase in the last decade. दस साल में, दस साल से कंसिस्टेंटली इंडिया श्रीलंका का ट्रेड बढ़ रहा है। सोचिए इस दस साल में अगर एक साल भी घट जाएगा, ये स्टेटमेंट गलत हो जाएगा। Option number B two only. और वो मैंने आपको चीज़ बताई थी स्टार्टिंग में, देखिए जो मैंने एक्सट्रीम कीवर्ड वाले बताई थी, consistently, drastic, any, all, never, none, no, ठीक। Forty first, which of the following is not an objective of re, uh, National Rehabilitation and Resettlement Policy of 2007 of the Government of India? निम्नलिखित में से कौन सी भारत सरकार की राष्ट्रीय पुनर्निवास और पुनर्स्थापन नीति 2007 का उद्देश्य नहीं है? To integrate, uh, rehabilitation concerns into the development planning and implementation process, to maximize the focus on rehabilitation without really caring for resettlement, to minimize displacement and to promote as far as possible non-displacing or least displacing.
To provide a better standard of living, making concerted efforts for providing sustainable income to the affected families. वैसे तो अगर आप देखें तो ये दोनों सिमिलर ऑप्शंस हैं, B and C. To maximise focus करना रिहेबिलिटेशन में without really caring for resettlement, यानी कि विदाउट रियली केयरिंग, कोई कोई कुछ भी जरा सा भी केयरिंग नहीं करनी है रीसेटलमेंट, बस कर दो, कुछ ध्यान नहीं देना है। To minimise displacement and to promote and as as far as possible, जितना हो सके नॉन डिस्प्लेसिंग किया जाए या फिर लीस्ट डिस्प्लेसिंग किया जाए। यहाँ पे क्या है, to maximise focus in rehabilitation without really really caring for resettlement, ठीक है। और सिमिलर भी है और कंट्रास्टिंग भी है, और ये विदाउट रियली केयरिंग थोड़ा सा इसको एक्सट्रीम बना रहा है। आंसर सी होगा, क्या पूछा है, नॉट है, बी होगा आंसर, ठीक है, बी। मिसलेनियस थोड़ा सा देख लेते हैं। Question 42, The Parliament Act of 1959 exempts several posts from disqualification on the grounds of office of profit. The above mentioned act was amended 5 times. The term office of profit is well defined in the Constitution of India. जब भी इस तरह से कोई क्वेश्चन आपका स्टेटमेंट आ जाए, it is mentioned in the constitution, it is well defined in the constitution, chances हैं कि वो गलत है स्टेटमेंट, क्योंकि तभी उसने पूछा। जैसे office of leader of opposition नहीं मेंशन है कॉन्स्टिट्यूशन में, बजट वर्ड नहीं मेंशन है कॉन्स्टिट्यूशन में, तो जानबूझ के पूछेगा। अब कॉन्स्टिट्यूशन में कहने को तो भाई इतनी सारी चीज़ें हैं, कोई भी एक उठा देगा वो मेंशन है चीज़ में, ठीक है। तो अब ऐसे तो सर आपकी तो टेक्निक फेल हो जाएगी। और मैं बोल रहा हूँ वो पूछ ही इसीलिए रहा है क्योंकि मेंशन नहीं है, बजट हो गया इस तरह। और यहाँ पे तो मेंशन की बात नहीं हो रही, यहाँ पे लिखा हुआ वेल डिफाइंड है, बहुत अच्छे से डिफाइंड है, जबकि डिफाइंड नहीं है वेल डिफाइंड, ठीक है। ये आपका गया। जैसे कि मैंने आपको बताया लीगली बाइंड, जैसे कि बाइंडिंग हो गया, जैसे कि कभी आपको बोल दे इसकी इसकी एडवाइस बाइंडिंग है और आपको नहीं पता कि बाइंडिंग है कि नहीं है, देन कंसिडर कि वो बाइंडिंग नहीं होगी, ठीक है। तो तीसरा वाला यहाँ पे आपका गया आंसर अपने आप ऑप्शन नंबर ए हो गया, 1 and 2 only. Forty third, with reference to the cultural history of India consider the following statements. White marble was used in making Buland Darwaza and Khanka at Fatehpur Sikri. Red sandstone and marble were uh, used in making Burn Imambara and Rumi Darwaza at Lucknow. यहाँ पे कोई ट्रिक नहीं है, बस यहाँ पे इसलिए इसको क्वेश्चन को रखा है। जब भी वाइट मार्बल, रेड सैंडस्टोन कुछ इस तरह का आपको दो स्टेटमेंट दिखें, बहुत चांसेस हैं या तो दोनों सही होंगे या दोनों गलत होंगे। जैसे कि यहाँ पे इसने क्या किया, दोनों को रिवर्स कर दिया। एक्चुअल में जो वाइट मार्बल का वो यूज़ है वो बर्न इमामबाड़ा और रूमी दरवाज़ा में किया गया। रेड सैंडस्टोन का यूज़ बुलंद दरवाज़ा और खानका में बिल्ड करने का यूज़ किया गया। उसने दोनों को क्रॉस कर दिया है। और ये क्रॉस वाली चीज़ें मैंने आपको पी वाई क्यू सीरीज जब हम लोग कर रहे थे वहाँ पे भी कुछ क्वेश्चंस हम लोगों ने देखी थी जो एसएससी ने यूज़ की थी। आंसर है नीदर वन नॉट टू। तो जब इस तरह का देखें तो चांसेस हैं कि बोथ या नीदर में आंसर होने के चांसेस काफ़ी हैं। Forty fourth and the last question is, ये कोई ट्रिक बेस्ड क्वेश्चन नहीं है, ये मैंने असर्शन रीज़न का एक क्वेश्चन लिया ताकि अगर इस तरह का सवाल आए तो कैसे करेंगे। कई बार हमें कन्फ्यूज़न हो जाता है इस तरह के स्टेटमेंट में कि दोनों सही तो हैं हमें पता है, लेकिन क्या रीज़न सही एक्सप्लेनेशन है असर्शन का या नहीं है, तो उसको कैसे करेंगे। पहले पढ़ते हैं। During the British rule India's exports exceeded the imports leading to surplus of balance of trade. The surplus of balance of trade was used for growth and development of India.
तो यहाँ पे ये दोनों स्टेटमेंट सही है, ठीक है, यहाँ तक आपने इस चीज़ को फिगर आउट कर लिया। अब ये रीज़न सही एक्सप्लेनेशन है सेशन का कि नहीं है कि during the British rule India के जो एक्सपोर्ट्स थे वो एक्सीड कर गए थे इम्पोर्ट के, इम्पोर्ट से। During the British rule India's export exceeded the import leading to, पहला वाला तो गलत है एक्चुअल में, ठीक है, यहाँ पे तो पहला गलत है। एक्सपोर्ट ज़्यादा कैसे हो सकते हैं, वो भी ब्रिटिश के टाइम पे हमारे एक्सपोर्ट कैसे एक्सीड कर सकते हैं इम्पोर्ट से, ठीक है, तो ये आपका वैसे गलत होगा। और अगर ये ऐसा हो गया कि ए आर आर में कोई गलत मिल गया आपको तो, तो फिर बहुत ही आसान, ये गया आपका, ठीक है, ये गया, ये गया, बचा आपका ए, ठीक है, एक ही ऑप्शन फोर्थ। लेकिन मान लेते हैं जब दोनों सही होते हैं तब आपको क्या करना होता है, कुछ नहीं, ये ख़त्म होते ही because लगाइए, ठीक है, because या फिर ड्यू टू, और फिर रीज़न तुरंत पढ़िए। अगर वो स्टेटमेंट पूरा सही बन रहा है, फ्रेज जो है ना सही बन रहा है कि during the British rule India के एक्सपोर्ट एक्सपोर्ट एक्सीड कर रहे थे इंपोर्ट से, leading to surplus of balance of trade, क्योंकि because the surplus of balance of trade was used. अगर देखें, अगर मान लेते हैं कि यहाँ पे इंपोर्ट होता और यहाँ पे एक्सपोर्ट होता, ठीक है, तो ये सही होता, ठीक है, और फिर भी अगर ये मान लेते हैं ये सही एक्सप्लेनेशन नहीं था, क्योंकि रीज़न बता ही नहीं रहा है कि क्यों वो इम्पोर्ट ज़्यादा थे या फिर एक्सपोर्ट ज़्यादा थे, ठीक है। तो आई होप ये चीज़ क्लियर हुई होगी आपके दिमाग में। यहाँ पे होते हैं हमारे क्वेश्चंस ख़त्म। तो इस वीडियो का पर्पज़ था सारी चीज़ों को आपको रिवाइज़ करवा देना। तो nitto को अगर आपने रिवाइज़ नहीं किया तो इस लेक्चर को अच्छे से आपने देख लिया होगा और सारी चीज़ें रिवाइज़ कर ली होंगी। अब मिलते हैं कल सुबह ग्यारह बजे टेलीग्राम पे। एंड uh, अगर आपके दिमाग में ये डाउट आ रहा है कि सर हमें अभी हम फर्स्ट टाइम हैं इन TECHNIQUES को देख रहे हैं कि हमें इन TECHNIQUES को यूज़ करना चाहिए नहीं करना चाहिए, तो आपने लेक्चर तो अब देख ही लिया है, पूरा देख लिया है, ठीक है। अगर पहले तो क्लियर माइंडेड होकर जाना, don't go in two minds कि नहीं मैं यूज़ करूँगा नहीं करूँगा, वहाँ पे एकदम कन्फ्यूज़ है, करें ना करें, करें ना करें, नहीं। मैंने आपको पहले ही बताया था कि कन्फ्यूजन में नहीं रहना है, तो हाँ या तो ना। मैंने आपको एक स्टोरी बताई थी, है ना, कि चलो छोड़ते हैं स्टोरी खैर, लेकिन आपको एकदम माइंड क्लियर रखना है कि भाई करना है नहीं करना है। अगर जैसे कोई क्वेश्चन है तो भाई इसमें मैं कर सकता हूँ हंड्रेड परसेंट कॉन्फिडेंट होके फिर करो, ऐसे नहीं करें ना करें लग तो रहा है लेकिन चलो ये क्या कर देते हैं, ऐसे अगर आप करोगे तो वहाँ पे एकदम ख़राब करके चले आओगे आप, ठीक है। तो वो नहीं करना है। पहले से अगर आपको माइंड में है कि नहीं हमें तो नहीं हो रहा तो मत करिए फिर, ठीक है। अगर आपको अगर मान लेते हो नहीं ये वाली जो सर ने टेक्निक बताई थी ये तो इसमें लग रही है और मैं भी कॉन्फिडेंट हूँ, पढ़ के तो यही लग रहा है, देन गो फॉर दैट, फिर पूरे हंड्रेड परसेंट कॉन्फिडेंस से करिए उसको, ठीक है। तो बस मैं इतना ही कहना चाहता हूँ इस वीडियो में, बाकी मिलते हैं। और आ, बाकी टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिएगा, Parmar SSC Telegram को, और जितनी क्विजेस डेली बेसिस पे जो चलती रहती हैं उनको अटैम्प्ट करते रहिए, वन शॉट को रिवाइज़ कर लीजिए अच्छे से। उम्मीद यही है कि आप फ्लाइंग कलर्स के साथ आएंगे ट्वेंटी सिक्स को, ठीक है। और जो हम लोगों ने मेहनत करी है, और इसीलिए यहाँ पे मैं सेशन भी कंडक्ट करवा कर रहा हूँ, और मेरी कुछ स्टूडेंट से बात भी होती है डेली, मतलब लिटरली काफ़ी स्टूडेंट तो रोते हैं कॉल पे, ठीक है, लेकिन मैं बोलता हूँ रो लो अच्छे से, ठीक है, अच्छी बात है रोना। तो वही है, कहाँ पे सफ़र इनिशिएटिव, और ये मैं कोई <laughs> प्रमोशन वगैरह नहीं कर रहा हूँ, मैं चाहता हूँ कि कोई भी दर्द में ना रहे स्टूडेंट, है ना, वो जो दर्द होता है ना बहुत, क्योंकि मैं झेल चुका हूँ तो इसलिए मुझे पता है, ठीक है, इसी वजह से मैंने इसको फीस लेस ही रखा है, वो दस रुपये फिर भी इसीलिए रखा है, क्यों रखा है वो आपको पता है, बिकॉज उससे कम पॉसिबल ही नहीं है, क्योंकि पेमेंट गेटवे का मिनिमम कंडीशन होता है कि आप इससे कम अमाउंट नहीं रख सकते। वैसे तो मैंने एक रुपये रखा था ताकि सिर्फ वही लोग आ सकें पेमेंट करके जो थोड़ा सा कुछ सीखना चाहते हो। तो वहाँ पे हम लोग डेली मेडिटेशन वगैरह कंडक्ट करते हैं और एक हम लोगों ने सेशन रखा था। मैं बस आपसे इतना चाहता हूँ कि आप सही माइंडसेट के साथ एग्जाम में बैठें, बहुत ज़्यादा डरें नहीं कि भाई आ, कुछ जैसे दोस्तों से कंपैरिजन करके या फिर अपने पेरेंट्स की जो एक्सपेक्टेशंस है उनको लेके एकदम दबाव में हैं। क्यों दबाव में है, ठीक है, क्यों दबाव में? इट इज़ आप वही है कि लाइफ लीनियर नहीं होती। इसको लेके मैंने कोट भी डाला था टेलीग्राम पे, है ना, कि लाइफ लीनियर नहीं होती है। हो सकता है कि अभी वो आगे हो, आप हार्डवर्क करते जाओ, आप इतना आगे निकल जाओ कि वो आपके आसपास भी ना टिके, लेकिन जब आप आगे पहुंचोगे तो कोई और आपसे आगे होगा। तो ऐसे तो फिर आप जीवन भर किसी से कंपैरिजन कर करके खुद को टॉर्चर करते रहेंगे। टॉर्चर मत करिए, आराम से रहिए, ठीक है, और खुद पे काम करिए, खुद को एक्सेल करने की कोशिश करिए, खुद में कामनेस लाइए, खुद हार्डवर्क करिए, ऑनेस्ट रहिए खुद से, ठीक है, और ज़्यादा टेंशन मत लीजिए। आज के मैंने मेडिटेशन सेशन बोला भी था इस चीज़ को कि जैसे मैं इस चीज़ को सोच के डरने लगूँ कि यार ट्वेंटी सिक्स को चीज़ें आएंगी कि नहीं आएंगी, ठीक है, मेरा दिमाग ही बोलता है कभी कभी यार छब्बीस को चीज़ें ना आई तो स्टूडेंट इतने अच्छे अच्छे जो कमेंट लिखते हैं फिर वो तो नहीं लिखेंगे ये वो, अरे नहीं लिखेंगे नहीं लिखेंगे भाई, हैं, मैंने तो अपना काम कर दिया ना, मैंने तो ऑनेस्टी से ईमानदारी से किया, सारी चीज़ें हार्ड वर्क किया। मैं जब कितना डिफ़िकल्ट टाइम था मेरे लिए इन पिछले, आपको में से काफ़ी लोगों को पता होगा दो तीन महीने, बट फिर भी मैंने वो सारी चीज़ें साइड में रख के हार्ड वर्क किया। अब ना आए तो मेरी गलती थोड़ी ना है, सारे फैक्टर्स को थोड़ी ना मैं कंट्रोल कर सकता हूँ। एग्जामिनर ने कुछ कुछ उसने कुछ खा के कुछ पेपर सेट कर दिया तो मेरी गलती थोड़ी ना है, ठीक है। हम हम लोगों ने मेहनत किया, बस हम उतना ही तो कर सकते हैं, सिंपल। तो वही मैं आप लोगों को बोल रहा हूँ कि टेंशन मत लीजिए, जितना आपके पास टाइम बाकी है उसको प्रोडक्टिवली यूज़ कीजिए कि आपका अगला स्टेप क्या होगा, आपका अगला स्टेप क्या होगा, स्ट्रैटेजाइज करिए, आपका कल का टारगेट क्या होगा, ठीक है, उसको अचीव करिए, बस उस पर फोकस रहना चाहिए आपका। Right, thank you.